हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आपका बहुत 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 स्वागत है बेसिक मैथ्स के नेक्स्ट लेक्चर में। और आज देखते हैं कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों। आज हमारा गोल है लॉगरिथम पढ़ना। बच्चों बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये जो चैप्टर है, जो आप इससे कंसेप्ट सीखोगे वो सारे के सारे कंसेप्ट आगे चल के कैलकुलस में काम आएंगे। Because calculus में बच्चों बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि मिक्स्ड प्रॉब्लम्स होती हैं, जिसमें लॉग को डाल ही दिया जाता है। ऐसे बच्चों देखो दो चैप्टर हैं, पहला लॉग हो गया और दूसरा है ट्रिग्नोमेट्री। ये जो बच्चों दो चैप्टर हैं आपको बहुत ध्यान से करने हैं, बहुत ध्यान से करने हैं। इसके क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से सॉल्व करने हैं। एंड then साथ में जो जो प्रॉपर्टीज, जो जो फॉर्मूले आप इस वाले चैप्टर में और जो ट्रिगो चैप्टर में पढ़ोगे उन सब का यूज फाइनली जाके फंक्शंस के सवालों में होगा। क्योंकि फंक्शन के जो सवाल आएंगे, फंक्शन बच्चों कैलकुलस का पहला चैप्टर है, तो जो फंक्शन के जो सवाल होंगे उसमें लॉग और ट्रिग्नोमेट्री मिक्स प्रॉब्लम दी होगी। तो ठीक है, घबराने की बच्चों कोई भी बात नहीं है, हम लोग अपना बाबा का नाम लेके ये सारी चीज़ें बहुत बढ़िया से पढ़ लेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। बस बस मस्ती करते रहें और मेरे साथ बहुत ज़्यादा पढ़ते रहें। तो देखिए भैया लॉगरिथम में क्या है, ये है असली मैथमेटिशियन, ये हैं भाई साहब हमारे बहुत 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 ही ज़्यादा प्यारे से बाबा, इनका नाम है जॉन नेपियर। ठीक है, मतलब नाम है क्या, अब ये है नहीं, इनका नाम था जॉन नेपियर। भाई साहब जो लॉगरिथम का जो कंसेप्ट था वो इन्होंने ही दिया था। जो लॉगरिथम का कंसेप्ट है वो इन्होंने ही दिया था। इनकी बहुत इज्जत करनी है मेरे प्यारे से बच्चों, इन्हीं की देन थी लॉगरिथम का कंसेप्ट। इनके देखो बच्चों शब्द क्या थे, इनके देखो भाई साहब शब्द क्या थे, इनके शब्द ये थे, इन्होंने ये बोला था कि every positive real number, every positive real number capital N, okay, can be expressed, can be expressed in exponential form, can be expressed in exponential, exponential form, जो क्या है मेरे बच्चों लिख देता हूं, that is, that is, that is, that is n equals to a की पावर l।
बहुत अंग्रेजी हो गई सर। तो भाई साहब एक बार मैं इसे पढ़ भी देता हूं। मैं ये बोलना चाहता हूं कि अकॉर्डिंग टू जॉन नेपियर बाबा, दुनिया का हर पॉजिटिव रियल नंबर, बहुत ध्यान से सुनना, पॉजिटिव रियल नंबर, इन्होंने जब लॉगरिथम का भाई कंसेप्ट दिया तो इन्होंने ये बोला कि दुनिया के हम सिर्फ रियल नंबर्स की बात कर रहे हैं। वैसे तो आप लोग क्लास इलेवेंथ में हो, ठीक है, छोटे से बच्चे हो, जस्ट अभी अपना जेई का प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो या फिर बैकलॉग है इसलिए देख रहे हो, लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूं कि अभी आपको कुछ भी नहीं आता। तो बच्चों मैं ये बोलना चाहता हूं कि जो जॉन नेपियर बाबा थे, इन्होंने ऐसा बोला कि दुनिया के सिर्फ रियल नंबर्स के बारे में ये कंसेप्ट दिया। उन्होंने बोला देखो भाई, हम अभी कॉम्प्लेक्स नंबर की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ रियल नंबर की बात कर रहे हैं। और उन्होंने ऐसा बोला कि दुनिया का कोई भी जो पॉजिटिव रियल नंबर है, ये जो कंसेप्ट उन्होंने दिया बच्चों, सिर्फ पॉजिटिव रियल नंबर के लिए दिया। और साथ में ये भी बोला कि इसको हम लोग एक्सपोनेंशियल फॉर्म में हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सबसे पहला डाउट आया कि सर ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म का मतलब क्या होता है। एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है बच्चों एक्सपोनेंट, और एक्सपोनेंट का मतलब क्या होता है, पावर के फॉर्म में। ठीक है भाई साहब, तो देखो उन्होंने ये बोला कि दुनिया का कोई भी नंबर अगर कैपिटल एन है उसको आप ए की पावर एल तरीके से लिख सकते हो। ठीक है बच्चा पार्टी, तो हम लोग सिर्फ किस में डील कर रहे हैं, पॉजिटिव रियल नंबर में डील कर रहे हैं। अब क्या पता कुछ लोगों ने कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ लिया हो कि सर हमने तो कॉम्प्लेक्स नंबर का भी लॉग लेना सीखा हुआ है। ओके वेरी गुड, फिलहाल हम लोग बेसिक मैथ्स में सिर्फ किससे डील कर रहे हैं, रियल नंबर से डील कर रहे हैं। तो इन्होंने ऐसा बोला कि दुनिया का कोई भी जो पॉजिटिव रियल नंबर है हम उसे exponential form n equals to a की पावर एल के फॉर्म में लिख सकते हैं। अब इन्होंने देखो भैया दो तीन चीजें और बोली, वो देखो दो तीन चीजें क्या थी। इन्होंने ये बोला कि जो ए है ना, जो बेस है, ये देखो बेस है, समझ लो ना, ये देखो बेस है, क्लियर है भाई, ये बेस है, बेस और ये पावर है, इसे बोलते हैं बेस ए को और एल को बोलते हैं एक्सपोनेंट। उन्होंने बोला देखो भाई बेस को सिर्फ पॉजिटिव लेना, ठीक है, और साथ में ये बोला कि जो बेस है ये कभी भी वन के बराबर नहीं हो सकता। इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड ये बोले, देख रहा हूं ऊपर फोटो है। इन्होंने बोला भाई कि जो बेस है ये कभी वन के बराबर नहीं हो सकता और साथ में बेस हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। तो देखो भाई साहब हम जरा कुछ यहाँ पे बातें लिख देते हैं कि जो ए है इसका नाम क्या होता है, इसका नाम होता है बच्चा पार्टी बेस। ये जो एल है ना, ये जो पावर है, ठीक है ना, ये जो पावर है यही हम लोग लॉग होती है, यही भाई लॉग होता है। हमने भैया पावर का एक अंग्रेजी नाम, एक फिरंगी नाम सोच लिया जो नाम है लॉगरिथम। ठीक है सर, सर थोड़ा फील नहीं हुआ, कोई बात नहीं बच्चे, फील ये कैसे होता है यहां पे ध्यान दो।
पहली चीज आई, मैं जरा ये बात करना चाहता हूं कि सर, हाँ सर ये ए नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? तो देखो भाई ए नेगेटिव नहीं हो सकता, इसका रीजन जो है ये थोड़ा कंटिन्यूटी ऑफ द फंक्शन होता है, ठीक है, थोड़ा कंटिन्यूटी ऑफ द फंक्शन होता है, और भी चीजें होती हैं। तो जब हम कैलकुलस पढ़ेंगे तब ये आपको फील होगा कि ये नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता, यानी कि ये अभी आपको नहीं सोचना है। मैं चाहूं तो आपको सेटिस्फाई कर सकता हूं, मैं कोई ऐसे वर्ड्स यूज कर दूंगा कि आप सेटिस्फाई हो जाओगे, तो भाई वो काम मुझे नहीं करना है। इसके बारे में मैं सिर्फ बच्चों कंटिन्यूटी में बात करूंगा जब डोमेन वोमेन वाली चीजें पढ़ लेंगे, लेकिन फिलहाल बस ये जो चीज है ये नेगेटिव नहीं हो सकती, कभी ये सोचना भी नहीं, और ये बात आंखें मूंद करके मान लो। और फाइनली जब हम कैलकुलस पढ़ेंगे, जब भी कभी हम पढ़ेंगे कैलकुलस, उस टाइम भाई साहब ये आपको एकदम अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ओके सर, अभी हम इसके बारे में नहीं सोचेंगे, एकदम सही मेरे बच्चे, आई लव यू। दूसरी चीज होती है कि सर ए का वैल्यू वन क्यों नहीं हो सकता? मैंने कहा देखो यार ये चीज अभी आप सोच सकते हो कि अगर ए की वैल्यू आपने वन कर दी तो यार यहां पे ध्यान दो, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं if a equal to one, तो उस टाइम क्या होगा, ए की पावर एल। अब बताओ यार वन की पावर आप कुछ भी कर दो कितना आता है, वन ही आता है। तो इससे क्या हो जाएगा कि भाई एन नंबर तो फिक्स ही हो जाएगा, ये नंबर तो भाई साहब फिक्स हो गया, आप तो एकदम फंस गए। मतलब वन की पावर एल आपने क्यों नहीं किया, आपने इसलिए नहीं किया क्योंकि उस टाइम नंबर तो फिक्स हो गया, वन की पावर एल रहा, तब तो भैया एल को आप कुछ भी लेते रहो, एल को देखो कुछ भी लेते रहो, कुछ भी लेते रहो, कुछ भी लेते रहो, इसका आंसर हमेशा वन आएगा। एल टू ले लो तब भी वन, थ्री ले लो तब भी वन, माइनस वन ले लो तब भी वन, जीरो ले लो तब भी वन, पाई ले लो तब भी वन, रूट टू ले लो तब भी वन, तो बच्चा आप फंस जाओगे, ठीक है ना। अभी भी आपको ये फील नहीं हुआ होगा, कोई बात नहीं, इसके लिए हम लोग अगर किसी को ये चीज फील हो गई है then I love you all, और नहीं हुई है देन ऑल्सो मैं आप सबसे बहुत प्यार करता हूं। ये सारी चीजें हम लोग भाई कैलकुलस में देखेंगे कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा, वहां पे इसकी क्लैरिटी थोड़ी ज्यादा बनेगी। तो देखो भैया ये जो बाबा थे इनको प्रणाम कर दो भैया, प्रणाम कर देना कमेंट बॉक्स में, इनको भाई साहब प्रणाम कर दो। तो देखो भाई साहब फाइनल क्या चीज आ रही है, फाइनल ये चीज आ रही है, ये मैं यहां पे लिखता हूं कि भाई साहब सिंपल सी चीज है कि ये जो n इक्वल्स टू जो a की पावर l होता है, अब देखो कितना आपको ध्यान रखना है, कितना आपको दिल दिमाग में रखना है कि ये जो n होता है, ये बच्चा n हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव, क्योंकि लॉगरिथम का भाई साहब जो कंसेप्ट है ये सिर्फ पॉजिटिव रियल नंबर्स के लिए है। ये कंसेप्ट ऐसे ही बनाया गया है, यही इसकी परिभाषा है, यही इसकी डेफिनेशन है। तो प्लीज यहां पे ओवर थिंक मत करना। मुझे पता है बहुत से लोग कहेंगे हम नहीं मान रहे, हम नहीं मान रहे। बेटा मानोगे, लेकिन आगे मानोगे जब हम कैलकुलस पढ़ेंगे। पर फिलहाल क्वेश्चन आपसे बन जाए तो अब ये ध्यान रखो, दिमाग से कहो बेटा ऑल इज वेल। और एन सिर्फ भाई साहब यहां पॉजिटिव हो सकता है, बाबा ने ये कंसेप्ट सिर्फ पॉजिटिव नंबर के लिए दिया है नेपियर बाबा ने, तो देखो एन हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है सर।
दूसरा चीज, ए के साथ बवाल क्या है? मैंने कहा ए होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो, लेकिन ए वन नहीं हो सकता। ए नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता? मैंने कहा ये भी बच्चा हम बाद में देखेंगे, फिलहाल से बच्चा पार्टी हम लोग इतना इनको बोलते हैं कि ए होना चाहिए पॉजिटिव, ए का वैल्यू वन नहीं हो सकता। बस इतना भाई साहब आपको ध्यान रखना है कि इसी टाइम भाई साहब हम लोग लॉगरिथम हैं जब ये कंडीशंस भाई साहब सेटिस्फाई होती हैं। ठीक है सर, जब ये कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तभी हम लॉगरिथम पढ़ते हैं। अब यहां पे ध्यान दो भाई साहब, ये जो L होता है, L होता है लॉग, जो पावर है यही होता है लॉगरिथम, यही होता है लॉगरिथम। ठीक है सर, मतलब इतनी चीजों से आपको फैमिलियर हो जाना है, जितने पॉइंट्स मैंने बोले उतने पॉइंट्स बच्चा पार्टी आपको दिल दिमाग में रखने हैं, फिर आपको क्वेश्चन करने का प्रयास करना है। कुछ चीज का रीजन अभी नहीं दे सकता, बाद में मिल जाएगा, पर ये आपको करना अभी ही सीखना है। अब यहां पे ध्यान दो बच्चा पार्टी, हाँ सर हम क्या करें? मैंने कहा देखो यार, एक ये रिप्रेजेंटेशन होता है n इक्वल्स टू ए की पावर l, इसी L को लिखने का एक और रिप्रेजेंटेशन होता है जो होता है लॉग ए एन। सर ये कैसे लिखा है सर, पावर तो समझ में आती है परंतु ये कैसे लिखा है? तो बच्चा पार्टी यहां पे जरा ध्यान देना, ये रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ये रिप्रेजेंटेशन है पावर को, मतलब L को लिखने का, ये रिप्रेजेंटेशन है। इसको देखो आप कैसे पढ़ते हो, आप इसको ऐसे पढ़ते हो कि जो L है वो log to the base A N है। मतलब देखो मैं यहाँ पे हिंदी में लिख दे रहा हूं कि L is, चलो इंग्लिश में लिख देता हूं, कुछ बच्चे कहते हैं सर इंग्लिश में लिखा करो, ठीक है भाई। N is, L is log to the base A, ठीक है, बेस ए, ये देखो थोड़ा सा नीचे लिखते हैं, टू द बेस ए, और यहाँ पे नंबर क्या होता है एन, मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ to the base A N, ठीक है, ऐसे लिख देते हैं, बेस ए है और नंबर जिसका लॉग ले रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं बच्चा पार्टी एन। ठीक है सर। अब ध्यान दो भाई साहब, ये जो दोनों जो रिलेशंस होती हैं n इक्वल्स टू ए की पावर l, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, चाहे आप लिखो n इक्वल्स टू ए की पावर l और चाहे लिखो आप L equals to log A N. बच्चों सुनते रहना, ठीक है ना, मे बी शुरू शुरू में थोड़ी सी दिक्कत आए क्योंकि कुछ बच्चों का बहुत सोचने की आदत होती है, बहुत चीज़ वो फील करना चाहते हैं, जब वो ये चीज़ फील नहीं कर पाते तब कहते हैं यार चैप्टर ही छोड़ देते हैं। प्लीज़ ये काम मत करना। जो रीज़न मैंने कहा अभी मैं नहीं बता सकता तो नहीं बता सकता, ये थोड़ा मैं उसी टाइम आपसे मैं बात करूंगा, ठीक है, please this is my request. और फिलहाल मैं बस इतना चीज़ बोल रहा हूं कि n इक्वल्स टू ए की पावर l अगर कहीं दिया हुआ है और L इक्वल्स टू ए की पावर n बच्चा पार्टी कहीं दिया हुआ है, तो देखो मैं ये बोलता हूं दीज आर सेम रिलेशंस, ये दोनों भाई बहन हैं, ये सेम रिलेशन है, बोथ आर सेम, ठीक है भाई। तो देखो इसको आप ऐसे रीड कर सकते हो कि एन क्या है, ए की पावर एल है। ऐसे आप रीड कर सकते हो कि एन क्या है, you will say ए की पावर एल है, बेस की पावर एल है। तो देखो इसको मैं सड्डे नाल रूल भी कहता हूं। पहले एक गाना था ना, सड्डे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मजे कैश करोगे सड्डे नाल। तो देखो भाई आप ऐसे याद कर सकते हो, log to the base a, base a है, नंबर एन है जिसका लॉग लिया जा रहा है, वैल्यू एल आती है, इसको मैं बोलता हूं सड्डे नाल rule, n equals to A की पावर एल। ठीक है सर, थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया। ओके बच्चे, I love you. अब देखो भाई कुछ लोग को लॉग थोड़ा बहुत आता ही होगा तो वो लोग लॉग की प्रॉपर्टीज यूज करके सवाल करेंगे। कृपया ये मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपसे लॉग के सवाल नहीं होते हैं, हाँ थोड़ा बहुत बेसिक आता है उसके बाद भी नहीं होते हैं, तो जे, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसे ही पढ़ो। अब सारी चीजें भूल जाओ, एकदम फ्रेश स्टार्ट लो। जिंदगी में कुछ पाना है तो पुराना जो खराब चीजें भूल के, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो पढ़ाया गया तो वो खराब था, ये नहीं, आप पुरानी यादें भूल के एकदम फ्रेश तरीके से तैयारी यहां से स्टार्ट करो। यहां पे आपको सारे सवाल कराए जाएंगे, आपके साथ कुछ भी धोखा नहीं किया जाएगा, कंप्लीट चीज आपको पढ़ाई जाएगी। ठीक है बच्चों, तो यहां पे बहुत ध्यान से देखें, एक बार फिर से अपना फ्रेश स्टार्ट करें। अब यहां पे ध्यान दो, जैसे भाई ये क्वेश्चन बोल दिया मैंने, बोला फाइंड, फाइंड, ठीक है, L if, if L equals to log to the base 2 16। देखा मैं कैसे बोल रहा हूं, log to the base 2 16। ऐसे घर बैठे बैठे बोलो, जितने लोग पहली बार पढ़ रहे हैं इसको ऐसे ही बोलो, log to the base 2 16। तो देखो भैया आप कैसे करोगे, आप देखो सिंपल इसको ऐसे सोचोगे, इसका सॉल्यूशन देखना आप कैसे सोचोगे। इसका सॉल्यूशन बच्चा पार्टी आप ऐसे सोचोगे कि L की वैल्यू है log a n, ठीक है सर। कंपेयर करो, जैसे आप कंपेयर करोगे तो देखो a का वैल्यू हो जाएगा 2, बिल्कुल सही, n का वैल्यू हो जाएगा 16, एकदम सही, निकालना आपको L है, बिल्कुल सही सर। तो देखो आपको पता है सड्डाल रहोगे तो ऐश करोगे, n equals to a की पावर L लिख दो, सिंपल सी चीज है। n कितना है 16 है, ये है 2 की पावर L, एकदम सही बात है, 2 की पावर L है। अब आपको पता है 16 को आप कैसे लिख सकते हो, 2 की पावर 4 लिख सकते हो, और ये है 2 की पावर L, यानी सर L की वैल्यू कितनी होनी चाहिए 4। और देखो L ही आपको निकालना था। मुझे पता है कुछ लोग को लॉग आता होगा तो वो लोग प्रॉपर्टी लगा लेंगे, पर मैं ये मान के चल रहा हूं आपको कुछ भी नहीं आता है। अब तक जितना मैंने आपको पढ़ाया है उससे भाई साहब ये सवाल आपका हो जाना चाहिए, बस मैं इतना जानता हूं, उसके अलावा बच्चा मैं कुछ नहीं जानता हूं।
बस मैं इतना जानता हूं जितना अब तक मैंने पढ़ाया है ये सवाल हो जाना चाहिए। मतलब आपको ये रिफाइन कर लेना है कि मैंने अब तक बस इतना ही आपको पढ़ाया, कहानी आनी मैंने बहुत चीजें बता दी, ठीक है ना। कुछ मेरी लिमिटेशन थी जो मैं अभी नहीं बता सकता था, और मैं चाहता तो अपनी होशियारी दिखा सकता था कि देखो मुझे आता है, देखो ये ये सारी चीज, ग्राफ व्राफ बना के बहुत चीजें दिखा सकता था, परंतु एकदम बेसिक से अब तक जितना मैंने पढ़ाया है उसमें देखो भाई सिर्फ और सिर्फ देखो ज्ञान की बात यही आई है। सर ज्ञान की बात क्या ही है? देखो सिंपल सी बच्चा ज्ञान की बात आई है कि अगर n इक्वल्स टू ए की पावर l है तो l equal to log n होता है। तो देखो l equal to log two sixteen दिया था, मतलब l a और n ढूंढो, उसके बाद में सड्डे नाल लगा दो, l की वैल्यू फोर आ गई। ठीक है sir, I love you sir, yes बेटा, बट I love Baba. Okay, अब देखो भाई हम लोग करते हैं कुछ जरूरी बातें। सर जरूरी बातें हम क्या करते हैं? सबसे पहले देखो मैं एक चीज तब तक बोलूंगा जब तक तुम्हारे मुंह से खून ना निकलने लगे, ठीक है, तुम लोग बोर हो जाओगे, लेकिन मैं बोर करूंगा। तो देखो बच्चा पार्टी, जैसे L equals to log n दिया है तो देखो n पॉजिटिव होना चाहिए, a पॉजिटिव होना चाहिए और a not equal to one होना चाहिए। इसका रीजन मैं मानता हूं बहुत से लोग को नहीं समझ में आओगा, पर कोई बात नहीं, समझने की कोई जरूरत नहीं है। इंटरसेक्शन मतलब तीनों एक साथ एग्जिस्ट करनी चाहिए। कहीं अगर L equals to log n लिखा है तो n ग्रेटर देन जीरो भी होना चाहिए, a ग्रेटर देन जीरो भी होना चाहिए और a वन के बराबर नहीं भी होना चाहिए। मेरी बात आप समझ गए होगे, ठीक है भाई। अब जरा यहां पे ध्यान दो। हाँ सर, नेक्स्ट चीज बताओ सर। <laughs> नेक्स्ट चीज भाई ये बोला है कि फॉर आ यूनिक एन, ठीक है sir, for a unique n we get, we get, एक मिनट रुकना जरा, एक चीज मैंने यहां पे नहीं लिखी, for a unique n and a, ठीक है भाई, we get a unique value of L, ठीक है सर। अच्छा सर आप ऐसा कुछ बोल रहे हो? हाँ बेटा ऐसा कुछ बोल रहे हैं सर, हिंदी में बताओ। चलो भाई बताता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ बच्चा कि किसी भी सवाल में जैसे कि आपसे मैंने बोला गया, जैसे मैंने देखो सिंपल सी चीज बोल दी, ठीक है, सिंपल सी चीज कैसे बोल दी मैंने, सिंपल सी चीज ये बोल दी, एग्जाम्पल मैं जरा लिखता हूं मेरे बच्चों, प्लीज यहां पे ध्यान दीजिए। एग्जाम्पल ये लिखता हूं भाई, जैसे आपको बोला मैंने लॉग टू फिफ्टीन, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व कर पाना बहुत ज्यादा टफ है, ठीक है ना, इसके लिए भाई साहब आपको लॉग टेबल देखनी आनी चाहिए। लेकिन देखो बस मैं एक चीज कहना चाहता हूं, इसको कोई सिंप्लीफाई करने का ट्राई नहीं करेगा, इसको ऐसे ही छोड़ा जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं देखो एक चीज आपसे बोलना चाहता हूं, ये बोलना चाहता हूं, इसकी वैल्यू क्या आएगी हमको नहीं पता, लेकिन अगर इसकी वैल्यू कुछ आएगी तो वो यूनिक होगी। यूनिक का मतलब एक ही वैल्यू आएगी। मेरा कहने का मतलब ये है इसकी एक ही वैल्यू आएगी, ओनली वन यूनिक वैल्यू, ठीक है sir, only one unique value. एकदम सही बात है मेरे बच्चे, ऐसा नहीं हो सकता मानो किसी का वैल्यू इसका कुछ मानो समथिंग मानो कि थ्री आ गया, वैसे थ्री नहीं आएगा, ठीक है, चलो थ्री नहीं बोलता हूं, चलो एक चीज जो तुम्हें और बताता हूं, एक चीज और बताता हूं इसी को सिंप्लीफाई करके। अगर मैं यहां पे लिखूं log two fifteen equal to L, आपको पता है बच्चा ए का वैल्यू है टू, एन का वैल्यू कितना है फिफ्टीन, एकदम सही, एल का वैल्यू आपको निकालना है। इसका मतलब क्या है सर? देखो भाई इसका मतलब ये है, लाइन को पहले सीधी कर दें फिर बात करते हैं, हाँ ठीक है, तो आ गया, हाँ भाई अब जरा यहां पे ध्यान दो, जैसे आप देखो भाई n इक्वल्स टू ए की पावर l लगाओगे तो देखो 15 इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, 2 की पावर l, एकदम सही सर, 2 की पावर l। अब एक चीज बताओ, 15 का अगर मैं सोचना चाहूं कि 15 किसके बीच में लाई करेगा, तो आपको पता है 15 लाई करेगा 8 और 16 के बीच में। हाँ सर, 8 और 16 के बीच में। सर 8 को हम क्या लिख सकते हैं? मैंने कहा 8 को 2 का क्यूब लिख सकते हैं। ये कितना है? 15 है, और ये कितना है? 2 की पावर 4। अब आपको पता है ये 15 की वैल्यू हमने बच्चा कितनी निकाली है? ये भाई साहब हमने 2 की पावर एल निकाली है, मतलब 2 का क्यूब लेस देन 2 की पावर एल, क्योंकि देखो 15 की वैल्यू 2 की पावर एल है और ये है 2 की पावर 4। तो देखो भाई एक आप आइडिया लगा सकते हो, समझे ना, एक आइडिया लगा सकते हो, एक अनुमान लगा सकते हो कि जो एल होगा ना, ये देखो 3 से 4 के बीच में होगा। बिल्कुल सही बात है, एल जो है देखो 3 से 4 के बीच में होगा। तो देखो इसमें आप दिक्कत ना फील करना, मैं फिर से बोल दे रहा हूं, लॉग 2 15 दिया था एल, ए ढूंढा, एन ढूंढा, सड्डे नाल लगाया, फिर 15 इक्वल टू 2 की पावर एल आया। तो हमें पता है 15 किसके बीच में लाई कर रहा था, 15 8 और 16 के बीच में लाई कर रहा था, 15 2 की पावर एल होता है। हमने 15 को लिख दिया क्या, हमने 15 को लिख दिया 2 की पावर एल, और 8 होता है 2 का क्यूब और ये होता है 2 की पावर 4। तो आप एक आइडिया, एक अनुमान लगा सकते हो कि ये जो एल है, ये जो भाई साहब एल है, ये एल क्या होगा? मैंने कहा एल होगा 3 से 4 के बीच में लाई कर रहा होगा। एक भाई अनुमान लगा दिया है। तो जितने लोग को ये समझ में आया वो लोग जरूर कमेंट कर देना अनुमान विद अ दिल, मैं समझ जाऊंगा आपको ये अनुमान समझ में आ गया है, एक अप्रोक्सीमेशन कर दिया है। तो देखो बस मैं ये कहना चाहता हूं कि भाई साहब अगर आपको ए और ये फिक्स दिया हुआ है तो भाई इसकी सिर्फ एक वैल्यू आएगी। अब एक चीज बताओ, L थ्री से फोर के बीच में लाई कर रहा होगा। क्या लाई कर रहा होगा एग्जैक्ट हमको नहीं पता, लेकिन अगर फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ ऐसा मान लूं, फॉर एग्जाम्पल किसी तरह किसी हमने कैलकुलेटर से या फिर किसी इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से, या तो रात में भाई साहब एक परी आई उसने बता दिया कि भाई एल की वैल्यू मानो कि कुछ 3.9 आ रही थी, मतलब भाई एज्यूम किया है, ध्यान रखना ये आ रही होगी कि नहीं आ रही होगी मुझको नहीं पता, ये किसी को नहीं पता, लेकिन हाँ मशीनों को पता है। तो कैलकुलेटर की हेल्प से, गूगल की हेल्प से मैंने पता लगाया कि एल इतना आ रहा है। तो ये ध्यान रखना, इसका वैल्यू आप किसी भी कैलकुलेटर से निकालो, कोई भी निकाले, चाहे एप्पल से निकाले, कोई नोकिया से निकाले, कोई सैमसंग से निकाले, कोई एमआई से निकाले, कोई वीवो से निकाले, किसी के भी कैलकुलेटर से आंसर निकालोगे तो वो सेम ही आएगी। मेरी बात समझ में आ रही है? तो देखो जितना मैंने बकवास कर दिया, मैं बस इतना बोलना चाहता था। पहला, लॉग मीनिंगफुल कब है, ये चीजें आपको हमेशा ध्यान रखनी है। और अगर एन और ए फिक्स हैं तो इसकी मल्टीपल वैल्यू कभी नहीं आएगी। बस मैं ये कहना चाहता हूं इसकी एक ही वैल्यू आएगी, वो यूनिक वैल्यू होगी, इकलौती वैल्यू होगी। और यहां पे मैंने देखो एक आपको ऐसी सिंपल सा एक देखो आइडिया लेना सिखा दिया। मैंने क्या आइडिया लेना सिखा दिया? आइडिया लेना सिखा दिया कि लॉग टू फिफ्टीन एल है, तो देखो कंपेयर करके मैंने बता दिया कि एल देखो तीन से चार के बीच में कोई वैल्यू ले रहा होगा, कोई एक वैल्यू तीन से चार के बीच में ले रहा होगा, क्या ले रहा होगा वो भैया हम नहीं बता पाएंगे। ये ह्यूमन के के, के मतलब कि टेंडेंसी से, ह्यूमन की कैपेबिलिटी से एकदम अलग चीज है। लेकिन अगर किसी इंस्ट्रूमेंट के द्वारा या फिर किसी के द्वारा निकालोगे तो भाई इसकी तीन से चार में मानो कोई ना कोई वैल्यू आ रही होगी। मैंने एज्यूम कर लिया मानो थ्री पॉइंट नाइन आ रही थी। अगर किसी तरह हमने किसी एक चीज से सही निकाल लिया तो हर मशीन से इसकी वही वैल्यू आएगी, डिफरेंट वैल्यू नहीं आ सकती, मतलब यूनिक वैल्यू होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक मैंने लॉग का क्वेश्चन दिया, चंगू कहता है फाइव आंसर है, मंगू कहता है फाइव पॉइंट टू आंसर है, ऐसा नहीं हो सकता। अगर फाइव आंसर सही है तो पूरी दुनिया में हर व्यक्ति का भाई साहब वही आंसर आएगा। बस इतना बोलना है। अब जितना ही मैंने बोल दिया सर, इंपॉर्टेंट क्या था? सड्डे नाल, L equals to log N, N equals to A की पावर एल, ये पता होना चाहिए। दूसरा ये पता होना चाहिए, बाकी सब ऐसी की तैसी। तो पढ़ाई क्यों हो? आइडिया देने के लिए, जिसमें कि आप भौकाली बाबा बन सको। ठीक है सर, और बताओ सर। मैंने कहा भाई साहब जैसे ये सवाल आता है, आपसे बोला गया कि log to the base x two x minus one meaningful है, तो इसका x बताओ। ठीक है सर, तो देखो आप इसको कैसे करोगे, आप कंपेयर करोगे तो पता है n का वैल्यू कितना है two x minus one, a का वैल्यू कितना है x, तो आपको पता है आपको ये चीज बहुत बढ़िया से पता है कि ये जो n है वो होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो, एकदम सही, आपने पीछे ही तो लिखा था, ये देखो n होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो। A क्या होना चाहिए? मैंने कहा सर ये जो a लिखा हुआ है ना, ये जो a लिखा हुआ है ये होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो। अब देखो a का वैल्यू x है, मतलब x होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो। नेक्स्ट क्या है? मैंने नेक्स्ट बोला कि a का वैल्यू वन के बराबर नहीं होना चाहिए, यानी कि x भैया वन के बराबर नहीं होना चाहिए। मैंने कहा ओके सर, ये देखो दो कंडीशंस आ गई हैं। और तीसरा, जैसे भाई साहब मैंने ये ग्रीन वाले को सॉल्व किया तो x का वैल्यू देखो हाफ से बड़ा आ गया। ओके सर, अब जरा यहां पे ध्यान देना, यहां पे ध्यान, x आ रहा है ग्रेटर देन हाफ, x आ रहा है ग्रेटर देन जीरो और x वन के बराबर नहीं होना चाहिए। आपको इन पिंकियों का क्या लेना होगा? इंटरसेक्शन। तो देखो आफ्टर इंटरसेक्शन हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा? इंटरसेक्शन लेना बच्चों मैंने सिखाया हुआ है, कृपया मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है भैया बस करो प्लीज बस करो। और ये आपको क्या करना है, इंटरसेक्शन लेके आंसर लिख देना है। तो देखो x ग्रेटर देन हाफ है, x ग्रेटर देन जीरो है, मतलब x क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन हाफ होना चाहिए, लेकिन इसकी वैल्यू भाई वन नहीं हो सकती, इसलिए वन हटाएंगे। एक तो भाई साहब लिखने का तरीका ये है, और देखो दूसरा तरीका क्या है इसको लिखने का, जो मैं आपको वेवी कर्व में बता चुका हूं कि जो x है आप लिख दो हाफ से लेके वन तक की वैल्यू लेगा, वन को हटाया था ना, हाफ से लेके वन तक की वैल्यू लेगा और यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी तक की वैल्यू लेगा। देख लो भाई दोनों आंसर सेम है, आपको ऑप्शन कैसा भी दिख सकता है। मतलब देखो दो टाइप के सवाल हम लोग कर चुके हैं। पहला टाइप क्या था सर? पहला टाइप था ये वाला। कौन वाला टाइप था? मैंने कहा जो लोग प्रॉपर्टी से भी करेंगे, पहला टाइप था ये वाला कि L equals to log two sixteen दिया हुआ है तो L की वैल्यू निकालिए। और दूसरा टाइप था कि बताओ ये मीनिंगफुल कब है, ये मीनिंगफुल कब है, तब हमने लॉग के बाबा की जो नेपियर बाबा ने जो डेफिनेशन दी थी उसकी हमने मदद से इसको कर लिया। ठीक है सर, और चीजें बताओ। चलो भाई और चीजें बताता हूं। अब देखो भाई दो टाइप के होते हैं लॉग। कैसे? एक होता है भाई कॉमन लॉग, ठीक है सर, एक होता है कॉमन लॉग। तो कहीं पे भाई कॉमन लॉग का मतलब क्या होता है, बेस इज टेन। उस टाइम भाई साहब लॉग का जो बेस होता है वो बच्चा पार्टी देखो टेन होता है, बिल्कुल सही बात है। तो देखो इसको आप लिखते कैसे हो, जैसे मैंने लिखा लॉग एक्स। अब इसमें देखो कुछ लोग रो सकते हैं, अरे यार बेस नहीं दिया यार, बेस नहीं दिया। तो हम कहेंगे देखो भाई जब बेस ना दिया जाए, वैसे सवालों में दिया जाएगा, तो बेस आप देखो टेन मानोगे। ठीक है सर। जनरली बच्चों जो बेस टेन होता है, जनरली मैं बात कर रहा हूं, ये Physics Chemistry में बेस टेन यूज होता है, ठीक है ना। Physics और Chemistry में कॉमन लॉग यूज होता है। जैसे कि पीएच वैल्यू निकालते होगे, तुम लोगों ने निकाला होगा, पीएच कैसे निकाला होगा, Minus log of hydrogen ion concentration. जितने लोग को याद है तो भैया कमेंट कर देना जय पीएच, ठीक है। नेक्स्ट चीज क्या होती है भाई, नेक्स्ट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसको बोलते हैं हम लोग नेचुरल लॉग, ठीक है बच्चा पार्टी, नेचुरल लॉग कहते हैं, ठीक है सर। अब देखो भाई ये नेचुरल लॉग क्या होता है, नेचुरल लॉग का मतलब होता है base is E, base is E, ठीक है। ई क्या होता है, ई होता है भैया नेपियर्स कांस्टेंट, इन्हीं के रिस्पेक्ट में इसका नाम दिया गया है नेपियर्स कांस्टेंट, ठीक है। कुछ लोग इसे नेपेरियन बेस भी कहते हैं, ठीक है, कुछ लोग इसे नेपेरियन बेस भी कहते हैं। तो देख लो यार आपकी मर्जी, आप चाहे नेपियर्स कांस्टेंट बोलो चाहे इसको बच्चा पार्टी नेपेरियन बेस बोलो, ठीक है, ओके सर, ये दोनों चीज बोल सकते हो। ये नेपियर बाबा, जॉन नेपियर बाबा के रिस्पेक्ट में ऐसा काम किया गया है। अब देखो भैया सवालों में कभी कभार देखो ऐसे लिख के आएगा सर, कैसे, जैसे लिख के आएगा बच्चा पार्टी एल एन एक्स, तो एल एन एक्स का मतलब क्या है, log to the base E x, ठीक है। लॉ एल एन एक्स लिखा है मतलब बेस ई है, इसका मतलब ये होता है। और जनरली ये जो बच्चा जो लॉग होता है ना, ये जो नेचुरल लॉग होता है, ये हम लोग भाई मैथ्स में यूज करते हैं, ठीक है। जनरली आपका जो ग्राफ भी बनाते हैं एल एन एक्स का बनाते हैं, डिफरेंशिएशन भी जनरली वही करते हैं, ठीक है। तो देखो ये कोई रूल नहीं है, ये मत सोचना कि अगर ये चीज मैथ्स में आ गई तुम कहा ये क्या चीज हो गई, ये तो सर ने कहा था Physics Chemistry में आएगी, ऐसा मैंने कुछ नहीं बोला है। जनरल क्या ट्रेंड है वो मैंने आपको बताया है, ठीक है बच्चा, ओके सर। हाँ एक चीज और, ये जो ई होता है इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू होता है 2.71, ठीक है बच्चा पार्टी। जैसे पाई का 3.14 होता है, जो पाई होता है, वैसे ये ई होता है 2.71 अप्रोक्सीमेट, ठीक है सर। नेक्स्ट चीज बताओ सर। अब आती है बच्चा पार्टी <laughs> प्रॉपर्टीज ऑफ लॉगरिथम, क्या क्या लॉग की प्रॉपर्टी होती हैं, ठीक है सर। अब देखो भाई पहली प्रॉपर्टी क्या आती है, पहली प्रॉपर्टी भाई साहब ये आती है कि अगर मानो आपको दिया गया है log to the base a, number दिया है n, ठीक है भाई, तो देखो इसमें एक प्रॉपर्टी काम आती है, आप इसे ऐसे कर सकते हो, log to the log n base मानो कुछ ले लिया अल्फा और अपॉन कर दिया log to the base alpha और यहां पे a। देखो भाई ये प्रॉपर्टी पहले समझो, ये प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए। मतलब क्या करा हमने, इसे एक तरह से लिख दिया log n, मतलब n ऊपर था ना, मतलब ये नंबर था ना, log n upon log a कर दिया। और देखो अल्फा एनी बेस हो सकता है, तो अल्फा इज एनी बेस, लेकिन हाँ ये बेस हमें तमीज में लेना है। तमीज का मतलब क्या है, अल्फा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और अल्फा वन नहीं होना चाहिए, इसका हमें ध्यान रखना। ये नहीं कि माइनस टू बेस लेके आपने सवाल कर दिया। जो बेस है मेरे बच्चे, बेस हमेशा क्या होना चाहिए, इस वाले रूल को फॉलो करना चाहिए। और साथ में आपको पता ही है यहाँ पे लॉग ए एन लिखा है, तो हमें ध्यान देना है कि जो एन है, ठीक है ना, एन ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अब यहां देख के कुछ लोग सिर्फ ए ग्रेटर देन जीरो बोल सकते हैं, यहाँ पे कुछ लोग देख के ए ग्रेटर देन सिर्फ जीरो बोल सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ पे इसका बिहेवियर देखो नंबर जैसा हो गया है। लेकिन ध्यान रखना कि ये असली क्या है, इनका, इनका बैकग्राउंड क्या है, ये आते कहां से हैं, ये जितना उछले इन्हें उछलने नहीं देना है। ए भाई साहब वन नहीं हो सकता। सिंपल सा रूल, जितनी भी कहानी मैंने सुना दी, लॉग ए एन होता है लॉग ए एन और upon sorry log alpha n upon log alpha a, log ऊपर वाला, इसको मैं ऊपर वाला बोल देता हूं टाइम बिंग एन को, और ए को बोल देता हूं नीचे वाला, log n upon log n, log a, और बेस आपको क्या रखना है बच्चा पार्टी, अल्फा रखना है। I love you all. ठीक है सर, और बताओ सर, और बताओ। अब देखो भाई इसको हम लोग प्रूव करने का प्रयास करते हैं। ठीक है सर, चलो प्रूव करते हैं। चलो भाई इसका देखो हम लोग प्रूफ कैसे करेंगे, प्रूफ जरूर करो, ठीक है, Raftaar है यार, हर चीज बताएंगे इसमें, चिंता मत करो। तो देखो भैया प्रूफ कैसे होगा, हम लोग ऐसा करते हैं बच्चा पार्टी, लॉग ए एन को मान लेते हैं एल, एकदम सही सर, एल एच एस को माना हमने एल। अब पता है आपको कि दूसरा कोएग्जिस्टेंस होता है, सड्डे नाल, होए होए सड्डे नाल, मेरी बात क्लियर है। तो ये लॉग कह रहा है उससे सड्डे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, एन इक्वल्स टू ए की पावर एल हो गया है। ठीक है सर, नेक्स्ट चीज बताओ। मैंने कहा यार ऐसा करो, क्या करें sir, log alpha n equal to ले लो एल वन, जो आर एच एस का जो बच्चा पार्टी न्यूमरेटर है। अब जैसे सड्डे नाल लगाओगे तो एन इक्वल्स टू अल्फा की पावर एल वन हो जाएगा, बिल्कुल सही। इसके बाद जरा सर एक और चीज बताओ, नेक्स्ट चीज देखो भाई, अगर कोई बोलेगा लॉग अल्फा ई जो इसका डिनोमिनेटर है उसको अगर एल टू मानेंगे तो देखो ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, अल्फा की पावर एल टू। एकदम सही मामला है और मामला एकदम बच्चा पार्टी कूल है। ठीक है सर, अब बताओ सर, अब देखो भाई एक तरह से तुम्हें प्रूफ क्या करना है, ये जो बच्चा जो सारी जितने भी ये क्वेश्चंस में देखो आपको प्रूफ क्या करना है, एक तरह से देखो भाई टू प्रूफ बचा क्या, टू प्रूफ बच्चा पार्टी बचा कि ये वाली चीज क्या है एल है, ये वाली चीज क्या है एल वन है, और ये वाली चीज क्या है एल टू है। ये भाई साहब हम लोग को देखो प्रूफ करना है, we have to prove L equals to L one upon L two. ठीक है सर, अब बताओ सर क्या किया जाए। हमने कहा देखो बेटा टेंशन नहीं लिया जाए, बाकी चाहे कुछ भी किया जाए। ठीक है सर, अब यहां पे जरा ध्यान देना, मैंने भाई साहब ना इन तीनों से बहुत ज्यादा प्रेम जोड़ के रखा हुआ है, इन तीनों से, क्योंकि भैया प्रेम हमारा यही है, क्योंकि सड्डे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, मैंने बोला है ना जिंदगी के सारे मजे कैश करोगे। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, आप क्या करोगे, सिंपल सी चीज है, ये दोनों देखो बराबर हैं, एन एन, इन्हें इक्वेट कर दो, ए की power L equal to alpha की पावर एल वन। ठीक है सर, नेक्स्ट चीज सर, ये जो आपको दिया है ये अल्फा की पावर एल टू ए दिया है, बिल्कुल सही, इसको यहाँ पे जाके ए की जगह पुट कर दो। होते हैं सर, जैसे इसको आप पुट करोगे तो देखो कितना आ जाएगा, अल्फा की पावर एल टू, ये हो जाएगा अल्फा की पावर एल टू, ठीक है भाई। ये देखो ए की वैल्यू सिर्फ मैंने पुट करी है, ध्यान देना, सिर्फ देखो ए की वैल्यू पुट करी है अल्फा की पावर एल टू, ए की वैल्यू। पेन चलाते रहना, ये मत बोलना डाउट है प्लीज समबडी हेल्प, डाउट है, पुट करो ए की जगह अल्फा की पावर एल टू, बाहर है एल इक्वल्स टू अल्फा की power L one. Okay sir, अब बताओ पावर क्या होती है, मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है, पावर मल्टीप्लाई हो जाती है। तो अल्फा की power L into L two जो है, ये देखो पॉइंट का मतलब मल्टीप्लीकेशन है, ये आ जाएगा भाई साहब एल टू। अब क्योंकि भाई बेस सेम है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि सर बेस सेम है और मेरे को बेस पसंद है, यानी पावर सेम होनी चाहिए, यानी कि sir L into L two क्या होना चाहिए, एल वन, ठीक है भाई, पावर देखो सेम होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है सर, ये एल की वैल्यू आ जाएगी L one upon L two, एकदम सत्य वचन है, जो एल है इसकी वैल्यू आ जाएगी L one upon L two. I hope hence proved हो चुका है जो आपको प्रूफ करना था। ओके सर, अब देखो बहुत से बच्चे कहेंगे सर क्या प्रूफ इंपॉर्टेंट है, मैं कहूँगा नहीं, बस प्रूफ समझ में आ गया मेरे लिए काफी है। फाइनली जो सवालों में काम आएगा, और आपको देखो सवाल करना ही सीखना है तो हमेशा क्वेश्चन सॉल्विंग मोड में रहना है। तो भाई साहब हम लोग क्या करेंगे, हमेशा हम लोग फर्स्ट चीज को भैया ये जो फॉर्मूला है ये हम लोग याद करेंगे, इसको याद रखना है, क्वेश्चन में यही काम आएगा। ओके सर, अब देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट चीज क्या आती है। नेक्स्ट चीज जो तो आती है वो जैसे मैंने आपसे बोल दिया मेरे क्यूट से बच्चों, मैंने आपसे बोल दिया log alpha one upon alpha. तो देखो इसको मैं पढ़ता हूं लॉग सीधा उल्टा, मतलब जो यहां पे दिया है उसी का देखो रेसिप्रोकल दिया है, सही बात है ना। नंबर की जगह क्या है भाई साहब, देखो रेसिप्रोकल है। तो देखो इसकी वैल्यू क्या आती है, तो देखो नंबर होगा वन बाई अल्फा, बिल्कुल सही, ठीक है। ए क्या है, अल्फा। फिर से गाना, आपको मैंने फालतू में थोड़ा ना गाना गाया, तुम्हें क्या लगता है मुझे गाना गाने का शौक है, हीरो बनने का शौक है? कोई शौक नहीं है। मैं आपकी ची-, मैं सारी चीजें आपके दिल दिमाग में एकदम घुसेड़ना चाहता हूं, तो ये ध्यान रखो। N इक्वल्स टू जैसे ए की पावर एल करोगे, ये मानो इसकी वैल्यू है एल, तो देख लो एन पुट करो, one by alpha equals to alpha की पावर एल, और सॉल्व करोगे तो देखो अल्फा की पावर माइनस वन जो है वो अल्फा की पावर एल होगा। ना आपको पता है क्योंकि देखो बेस सेम है, यानी एल का वैल्यू कितना हो जाएगा सर, एल का वैल्यू हो जाएगा L will equal to minus one. सभी ने सोच लिया होगा। तो देखो फाइनली देखो जो कंक्लूजन निकला है, अगर सवाल आप बहुत जल्दी करना चाहते हो तो ये चीज दिल दिमाग में ध्यान रखना, कभी भी लॉग ऑफ सीधा उल्टा पूछा जाए तो उसका आंसर हमेशा कितना होता है, माइनस वन। आपको डायरेक्टली लिख देना। और हाँ ये देखो मीनिंगफुल चीजें हमेशा ध्यान रखनी है कि मीनिंगफुल क्या, कि बेस कभी वन नहीं होना चाहिए, ठीक है, और पॉजिटिव रहना चाहिए। ये अब अंडरस्टूड बात है, ये अब मैं आखिरी बार बोल रहा हूं, बार बार नहीं बोलूंगा। लॉग में ये सारी चीजें भाई साहब डिफाइन होनी चाहिए। अब जैसे भाई साहब मैं एग्जाम्पल की बात करता हूं, ठीक है सर, एग्जाम्पल की बात करता हूं। मानो किसी ने आपसे सवाल पूछ लिया, पूछ लिया चलो बेटा जल्दी निकालो लॉग थ्री वन बाई थ्री, तो देखो आप बस इतना देखोगे लॉग सीधा उल्टा है, आंसर कितना आ जाएगा माइनस वन। और ऐसा कब होगा ध्यान से सुनना, जब रेसिप्रोकल लिखे हो। इनफैक्ट अगर यहां पे ऐसे भी लिखा होता ना लॉग वन बाई थ्री और थ्री, तब भी आंसर क्या होता, माइनस वन ही होता है, ठीक है। अब ये पैटर्न ना बना लेना कि यहां पे हमेशा वन अपॉन समथिंग होगा, ना बेटा, हमेशा आपको एक चीज ध्यान रखनी है, हमेशा देखो एक चीज ध्यान रखनी है कि होगा क्या सर, देखो होगा लॉग और ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल दिए होंगे, ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पे घुचुड़ मुचुड़ है तो यहाँ वन अपॉन घुचुड़ मुचुड़, यहाँ पे वन अपॉन घुचुड़ मुचुड़ है बेस में तो ऊपर होगा घुचुड़ मुचुड़, मतलब एक दूसरे के रेसिप्रोकल होने चाहिए, ठीक है बच्चा। मेरे ख्याल से दूसरी प्रॉपर्टी भी सबको याद हो गई, ये याद होनी चाहिए। अब देखते हैं बच्चों हम लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। जैसे भाई साहब आपको अगर कहीं दिया हुआ है log a n one plus मानो इसमें कर दिया गया log a n two, और इसका देखो वैल्यू कितना आता है, ये बच्चा पार्टी आता है log a n one into n two, ये इसका वैल्यू आता है, ठीक है सर, ठीक है सर। अब देखो भाई साहब इसमें ये जो प्रॉपर्टी है इसमें देखो क्या चीज जरूरी होती है कि भाई देखो सबके बेस देखो सेम होने चाहिए, जब बेस सेम है तभी आप दोनों को क्या कर पाते हो, ऐड कर पाते हो। तो देखो जैसे आपने इन दोनों को ऐड किया, इसको और इसको ऐड किया, तो देखो अंदर के नंबर जो है देखो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। ये डॉट का मतलब बच्चा पार्टी मल्टीप्लाई है, और देखो बेस यहाँ पे सेम रहता है, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देखो भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये अभी आप इसको बिल्कुल याद कर लो, दिल दिमाग में बसा लो, बिकॉज आगे चल के इसका यूज बच्चा पार्टी कैलकुलस में भी होगा, उसके बाद में इसका यूज ट्रिगो में भी कोई ऐसा सवाल हो सकता है जो लॉग के साथ मिक्स आ जाए, ठीक है। एंड देन इसके बाद क्वाड्रेटिक सीक्वेंस सीरीज, इसका यूज किसी भी चैप्टर में हो सकता है, किसी भी चैप्टर में भाई साहब जो सवाल है वो लॉग के मिक्स होके आ सकते हैं। तो देखो बच्चा पार्टी हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसका बच्चा पार्टी प्रूफ करेंगे, ठीक है सर। अब देखो ये कैसे प्रूफ होगा, हम लोग देखो क्या करते हैं, ये जो दिया है पहला वाला log a n one, इसको ले लेते हैं एल वन, जो ये दिया है दूसरा वाला log a n two, इसको ले लेते हैं बच्चा पार्टी एल टू। अब आपको याद है मैंने क्या बोला था, सड्डे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, ठीक है भाई। तो देखो इसका आंसर क्या आएगा, एन वन इक्वल्स टू ए की पावर एल वन, इसका आंसर क्या आएगा, N two equals to A की पावर एल टू, ठीक है सर। अब जरा बच्चा पार्टी एक चीज ध्यान देना, हाँ सर बताइए सर क्या ध्यान दिया जाए। मैंने कहा ऐसा करो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है सर। जैसे इसको मल्टीप्लाई करोगे क्या जाएगा, N one into N two. देखो ये एक नया नंबर आएगा मेरे क्यूट से बच्चों, देखो नया नंबर आएगा, मानो एन आ गया, ठीक है। और आपको पता है N one into N two product होगा तो यहां पे क्या आएगा, ए की power L one into A की पावर एल टू। बिल्कुल सही बात है, आपने मल्टीप्लाई किया N one into N two, A की power L one into A की पावर एल टू। अब देखो जैसे इसको आप और सिंप्लीफाई करोगे you will get N one into N two, जो एक नया नंबर हमने एज्यूम कर लिया है बच्चा, कैपिटल एन, और यहां देखो पावर ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब जरा बच्चा पार्टी एक चीज देखना, मैंने क्या करा, मैंने देखो N one into N two को एज्यूम कर लिया है एन, ठीक है। और ऐसे ही देखो मैं क्या करने वाला हूं, ये जो दिया हुआ है L one plus L two, बिल्कुल सही बात है, ये जो दिया हुआ है L one plus L two, इसको मान लेते हैं ए की पावर एल, बहुत सही, बिल्कुल सही, इसको हम लोग मान लेते हैं ए की पावर एल, ठीक है सर। तो देखो यार एक चीज आप समझ गए होगे, ये समझ गए होगे, बस आप इतना देखना, बस इतने में गौर फरमाइएगा कि n इक्वल्स टू क्या लिखा हुआ है, a की पावर l। इसको भूल जाना, इसको भैया भूल जाना, इसको भूल जाना, जहां पे सफेद किया है ये क्या लिखा हुआ है, n इक्वल्स टू ए की पावर l। इसका मतलब क्या है सर, कोएग्जिस्टेंस होता है। मैंने कहा किसके साथ कोएग्जिस्टेंस होता है, तो देखो भैया सबने बोला इसके साथ कोएग्जिस्टेंस होता है log a n equals to L के साथ। मैंने कहा हाँ भाई साहब कोएग्जिस्टेंस इसके साथ होता है। अब एक चीज बता, यहां पे देखा जाए n की वैल्यू कितनी है, एन वन एन टू, हरे हरे देखो बिल्कुल सही, तो इसको लिख सकता हूं सर मैं log a one into N two, बिल्कुल सही, इक्वल टू क्या दिया हुआ है, इक्वल टू एल दिया हुआ है। और देखो एल है क्या, पिंकी को देखो एल क्या है, एल है sir L one plus L two, बिल्कुल सही। अब देख लो बच्चा पार्टी, हम लोग देखो क्या करने वाले हैं, सिंपल सी चीज है। अब आपको पता है एल वन की वैल्यू कितनी है, मैंने कहा देखो एल वन की वैल्यू है लॉग ए एन वन, बिल्कुल सही। एल टू की वैल्यू क्या है, लॉग ए एन टू। तो देखो इसी को बच्चा पार्टी मैं यहां लिख दे रहा हूं, ठीक है। सो I am sorry, थोड़ा सा ये लेफ्ट में जा रहा हूं, ठीक है, स्पेस कवर कर लेता हूं। तो देखो इससे you will get log a N one into N two equals to L one की value log A N one, हाँ sir log A N one, एकदम सही, और प्लस कितना हो जाएगा log a N two. Sir proof कर लिया, हाँ बेटा हमने प्रूफ कर लिया कि log a N one N two जो है उसकी वैल्यू होती है log a N one plus log a N two. क्या बोला मैंने, हाँ सही बोल दिया। देखो बच्चा पार्टी, बस मैं एक चीज आपसे बोलना चाहता हूं कि यार आपको ये याद होनी चाहिए, प्रूफ आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन इसमें ये नहीं कि आप दिन रात बर्बाद करो इसको प्रूव ही करते रहो। इसका बस भाई फॉर्मूले का यूज होगा, तो फॉर्मूला आपको भाई साहब दिल दिमाग में बसाना है, ठीक है सर। अब जरा यहाँ पे ध्यान दो, अब आता है बच्चा पार्टी, देखो फोर्थ चीज आती है। सर ये फोर्थ चीज क्या आती है? मैंने बोला देखो भाई फोर्थ चीज ये आती है कि अगर कहीं आपको दिया है log a n one, इसमें सब्ट्रैक्ट करने को कहा गया log a n two, तो देखो ये क्या होता है, इस वाले केस में ये नंबर्स आपस में डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है सर, हाँ बेटा ये आपस में डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है सर, अब देखो भाई साहब फिर से मैं यही चीज बोलूंगा कि ये वाली चीज आपको सिर्फ याद करनी है, परंतु मैं प्रूफ कर दे रहा हूं जिसमें कि आप लोग को थोड़ी बहुत फीलिंग आ जाए। ठीक है सर, अब देखो भाई कैसे इसको हम लोग प्रूफ करेंगे। देखो भाई क्या है प्रूफ, प्रूफ है इसका बच्चा पार्टी, मैं log a n one को मान लेता हूं एल वन, ठीक है sir, log a n two को क्या मान लेता हूं, इसको मान लेता हूं बच्चा पार्टी एल टू। ठीक है सर, अब ऐसा करता हूं बच्चा पार्टी, यहां पे सड्डे नाल वाला रूल लगाता हूं। तो देखो आपको पता है कि ऊपर जैसे सड्डे नाल रूल लगेगा तो देखो एन वन इक्वल्स टू होगा ए की पावर एल वन, और यहां पे जो एन टू होगा वो होगा N two equals to A की पावर एल टू। ठीक है सर, अब देखो भाई नेक्स्ट चीज क्या आने वाली है, हम भैया ऐसा करते हैं इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं। ठीक है सर, अब देखो भाई जैसे आप डिवाइड करोगे, इसमें इन दोनों को डिवाइड करोगे तो एन वन अपॉन जब आप एन टू की वैल्यू निकालोगे तो आपको पता है this will equal to A की पावर एल वन अपॉन क्या हो जाएगा ए की पावर एल टू, ये हो जाएगा ए की power L one minus L two. ठीक है सर, अब जरा यहां पे ध्यान देना, मैं ऐसा करता हूं ये जो आपको दिया हुआ है N one upon N two, इसको मान लेता हूं एन, एकदम सही, इक्वल टू ये जो आपको दिया हुआ है ए की power L one minus L two, इसको मान लेता हूं ए की पावर एल। ठीक है, मतलब भाई इसको एन माना है और ये जो चीज आपको दी गई थी ये मैंने क्या माना है मेरे क्यूट से बच्चों एल। अब आपको पता है कि यहां पे क्या लग रहा है सर, सड्डे नाल लग रहा है। इसका मतलब ये है सर कि जो एल है इसकी वैल्यू होगी लॉग ए एन, एकदम सही। अब आप देखो ये एन की वैल्यू थी N one upon N two और एल की वैल्यू क्या है बच्चा पार्टी, एल की वैल्यू है L one minus L two, यानी आप एल की जगह क्या सब्सटीट्यूट कर रहे हो, ध्यान से देखना, ये एल ये है L one minus L two है, नीचे यहां सब्सटीट्यूट किया, इक्वल टू क्या है बच्चा पार्टी, इक्वल टू है ए की पावर एल, मैंने सही लिखा है, नहीं नहीं सॉरी ये नीचे देख रहा हूं, और ये दिया है लॉग ए एन, एन है N one upon N two, तो ये आ जाएगा भाई साहब log a N one upon कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी एन टू, एकदम सही। अब देख लो भाई साहब आपको समझ में आ गया है, क्या समझ में आ गया है कि इसका आंसर यही होगा L one minus L two. अब देख लो भाई साहब ये L one minus L two क्या है, एल वन है log a N one, put कर दो तो ये आ जाएगा भाई साहब लॉग ए एन वन। बहुत ध्यान से देखना मैंने क्या किया है भाई, लॉग ए एन वन जो है देखो मैंने इसकी जगह पुट किया है, ठीक है, शायद समझ में आ रहा होगा। और ये जो चीज दी गई है जिसको मैं करली ब्रैकेट से कर रहा हूं, ये जो एल टू दिया गया है ये आ जाएगा बच्चा माइनस ए sorry minus log a N two, ये देखो बच्चा पार्टी कुछ ना कुछ ऐसा हो जाएगा। मतलब भाई देखो हेंस प्रूव्ड हो चुका है, ठीक है। अब तुम्हें समझ में आया तो भी ठीक, नहीं समझ में आया तो भी ठीक, आपको बस ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो देखो ये जो दो फॉर्मूले हैं ये एकदम आपके दिल दिमाग में बसे हुए होने चाहिए। वैसे तो और भी हैं, कुछ लोग इसे बेस चेंज थ्योरम भी कहते हैं, तो यार कहने दो, हमें भैया इसका फील होना चाहिए कि ये चीज है क्या और सवालों में कैसे यूज करना है, उसकी बच्चा पार्टी हम लोग को देखो प्रैक्टिस करनी है, ये जो आपको दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट चीज अगर देखोगे तो देखो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि ये जो चीज है इसकी वैल्यू कितनी होती है, देखो माइनस वन होती है जब भी कभी रेसिप्रोकल में रिलेशन हो। प्रूफ प्रूफ भैया इसलिए करा रहा हूं कि थोड़ा सा आपके दिल दिमाग में चीजें बसें, ठीक है। नेक्स्ट चीज भाई साहब ये आपको पता होना चाहिए, बेस सेम होना चाहिए। और नेक्स्ट चीज क्या है बच्चा पार्टी, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब देख लो इसके कुछ अगर एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊं, ठीक है, तो देखो बच्चा पार्टी क्या एग्जाम्पल है, देख लो भाई इनके यूज बस मैं दिखा देता हूं। जैसे भाई ऐसा कुछ मैंने कर दिया, मैंने आपसे पूछ लिया कि भाई आपको निकालना है फाइंड, ठीक है सर, फाइंड। पहला मैंने बोला log to the base three four, okay sir, और minus log three to the base two, ठीक है, इतना। अब यहां पे जरा ध्यान देना, अब आप यहां देख रहे हो दोनों के बेस सेम है, इसका मतलब क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो, log to the base three ही लिखना है, और ये हो जाएगा N one upon N two, एकदम सही, ये हो जाएगा N one upon N two, तो ये हो जाएगा log to the base three और नंबर होगा टू, बस यहीं पे छोड़ देना, ठीक है, इसके आगे सिंप्लीफाई नहीं होगा, लेकिन यहीं पे छोड़ देना, इसके आगे कुछ भी मत सोचना। इसके बाद भाई साहब नेक्स्ट चीज क्या आती है, नेक्स्ट चीज आती है बच्चा पार्टी, अगर मैं आपसे इसी में एग्जाम्पल करा लूं कि अगर आपको दिया होता है लॉग थ्री फोर प्लस दिया होता है बच्चा पार्टी लॉग थ्री टू, तो आपको पता है क्या होगा, बेस रहेगा बच्चा पार्टी थ्री और ये नंबर ऊपर क्या होगा, देखो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। देखो बेस सेम था तो यही देखो प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूं मैं, ये आ जाएगा log to the base three और ये हो जाएगा एट, बस यहीं पे छोड़ दो। अभी बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं जिससे ये आगे भी सिंप्लीफाई हो जाएगा, परंतु अभी हम इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, उसके आगे कोई हीरो हीरोइन ना बने। अब इसी प्रकार भाई साहब आपको बस यही ध्यान रखना है कि अगर बेस भाई साहब डिफरेंट हुआ तो ये प्रॉपर्टी काम नहीं करेगी, ठीक है, और बेस सेम हुआ तभी प्रॉपर्टी काम करेगी। यहाँ फाइव है थ्री की जगह तो यहाँ भी फाइव होना चाहिए। I hope बच्चा पार्टी सबको समझ में आ रहा होगा। जय बाबा की। अब देखो भाई साहब नेक्स्ट चीज आती है, देखो भाई फिफ्थ प्रॉपर्टी की आती है। फिफ्थ प्रॉपर्टी बच्चा पार्टी ये आती है कि अगर कभी मैं बोल दूं ए की पावर लॉग ए एन, ठीक है, ए की पावर, पावर में लिखा हुआ है बच्चा लॉग एन, तो देखो इसका आंसर क्या होता है बच्चा पार्टी, सिर्फ और सिर्फ देखो एन होता है। ओके सर मान लेते हैं। अब यहाँ पे जरा ध्यान दो भाई, ये जो चीज है ना, ये चीज भाई साहब एज इट इज याद होनी चाहिए क्योंकि सवालों में ये सारी चीजें यूज होंगी। अब यहाँ पे ध्यान देना, इसका प्रूफ करना है, तो देखो एक बार मैं फिर से बोल रहा हूँ, वैसे मैंने बोला था मैं दोबारा नहीं बोलूंगा, परंतु क्या करूं, दिल है ये मानता नहीं। एन देखो लॉग के अंदर है तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, जो ए है देखो बेस में है, यहाँ पे बेस में, तो ए पॉजिटिव होना चाहिए, लेकिन ए वन नहीं हो सकता, तभी लॉग बच्चा मीनिंगफुल होगा। तो ये देखो हर सवाल के लिए वैलिड है। आपको अपने मैथ्स के संस्कार एकदम टॉप लेवल के रखने हैं, मतलब कभी भी लॉग आ जाए तो आपको ये ध्यान देना है कि ये कब मीनिंगफुल है और ये कब मीनिंगलेस है। अब देख लो बच्चा पार्टी, इसका हम लोग प्रूफ करते हैं, सब लोग यहाँ पे ध्यान दो, जय बाबा की। तो देखो बच्चा पार्टी क्या प्रूफ आता है कि भाई देखो अगर मैं आपसे बोल दूं लॉग ए एन को मान लूं एल, एकदम सही, एकदम सही। अगर लॉग ए एन ये जो बच्चा पावर दिया हुआ है इसको मैं मान लूं एल, इसका मतलब होता है एन इक्वल्स टू ए की पावर एल, बिल्कुल सही, एन इक्वल्स टू ए की पावर एल, ठीक है सर। अब जरा यहां पे ध्यान देना, ठीक है। अब भाई ऊपर से जरा एल एच एस उठाओ, ठीक है सर। सर आपने ऑलरेडी जब आपने इसको ऐसे मान लिया, लॉग एन को एल मान लिया, तो सर मुझको पता है एन तो ए की पावर एल के बराबर हो जाएगा, सर ये आपने मान लिया, बिल्कुल सही। अब सर इसका एल एच एस उठाते हैं तो देखो आपको पता है एल एच एस हो जाएगा ए की पावर लॉग एन, देखो एल हो जाएगा। अब आपको पता है ए की पावर एल होता क्या है सर, ये तो एन होता है, कहां से, यहां से, और वही तो प्रूफ करना है, हेंस प्रूफ्ड, ठीक है। तो देखो कुछ लोगों को लगा है झटका लगा होगा, ये कैसे प्रूफ हो गया, लेकिन भाई प्रूफ हो गया, शांति मन से सोचना, यही प्रूफ है, इट्स ओवर। लेकिन आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि ये चीज आपको याद होनी चाहिए क्योंकि सवालों में यूज होगा। बहुत से लोग इसे बोलते हैं कैंसिलेशन प्रॉपर्टी, तो इतनी अंग्रेजी पंग्रेजी हमें आती नहीं है भैया, ठीक है, आती है बहुत अच्छे लेवल की आती है, लेकिन यहाँ पे हम यूज नहीं करेंगे। तो देख लो भाई इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको कर रहा हूँ, एग्जाम्पल क्वेश्चन कुछ भी बोल लो कि अगर कोई बोल दे भैया टू की पावर लॉग टू सेवन, ठीक है, तो देखो आप देखो टू टू दोनों बेस सेम है, ओवरऑल बेस भी टू है और साथ में लॉग का बेस भी टू है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बच्चा पार्टी सेवन। इतना करा डाला, लाइफ क्या हो जाएगी बच्चा पार्टी, झिंगा लाला। ठीक है सर, और बताओ। हाँ बेटा, अब आती देखो नेक्स्ट प्रॉपर्टी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी बच्चा पार्टी अक्सर लोग ना गलत पढ़ लेते हैं, ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी अक्सर लोग गलत पढ़ लेते हैं, ठीक है भाई। तो देखो क्या है सिक्स्थ। अब देखो भाई नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि अगर आपको मैं बोल दूं log to the base a x की पावर n, ठीक है भाई, ठीक है, ये लिखा हुआ है। तो देखो आपको ध्यान क्या रखना है, लोग इसे गलत पढ़ लेते हैं। आप लोग लिख दोगे n into log a x, आप लोग बच्चा पार्टी ऐसा कुछ लिख लोगे जो कि भाई गलत होता है, ठीक है। तो भाई जितने लोगों ने यही पढ़ा हुआ है, गलत पढ़ा हुआ है, वो अभी से कम से कम जब मैं पूरी चीज बता दूं कमेंट कर देना बाबा की माया विद अ दिल, तो मैं समझ जाऊंगा भाई साहब कि आपने ये चीज गलत पढ़ ली थी, लेकिन अब आपने ये वाली चीज देखो सही पढ़ ली है। अब यहां पे जरा ध्यान दो भाई, क्या ध्यान देना है, अगर बच्चा पार्टी n होता है ऑड, सही प्रॉपर्टी ये है, अगर n होता है ऑड तब इसका आंसर आता है, देखो ये जो n होता है ये देखो आगे मल्टीप्लाई हो जाता है, n log a x हो जाता है, पूरे लॉग से मल्टीप्लाई हो जाती है। ये जो पावर है, ये पावर किसकी बेटा, ये पावर देखो सिर्फ और सिर्फ x की पावर है, ये पूरे लॉग की पावर नहीं है, ठीक है, ये सिर्फ देखो x नंबर की पावर है। और देखो n जब होता है बच्चा पार्टी इवन, देख लो माया यहीं पर आती है। क्या माया आती है कि जब आप n को आगे लेके जाओगे तो ये हो जाएगा log a mod x, log a mod x, तो यहाँ पे मॉड लग जाता है। ये भाई साहब देखो सही प्रॉपर्टी है, ये भाई साहब सही प्रॉपर्टी है, इसके बारे में ज्यादा मत सोचना, ये दिल में आती है समझ में नहीं। तो भाई जब भी कोई ऐसा सवाल है तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप कभी पावर हटाएं तो पहले चेक कर लें इवन है कि ऑड है। अगर फ्रैक्शन में है तब तो भाई कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है, अगर कोई फ्रैक्शन में तब तो बच्चा पार्टी कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई इसको ऐसे ही लिखा जाता है। जैसे देखो भैया सवाल आता है, ठीक है, इसको मैं प्रूव नहीं कर रहा हूं, कोई जरूरत नहीं है प्रूफ की। जैसे लॉग मैंने आपको बोल दिया कि देखो सवाल दे दिया आपको x का वैल्यू निकालना है, ठीक है सर, फाइंड x, बिल्कुल सही, सच डैट आपको क्या बोला गया है पहले पार्ट में, आपसे मैंने बोल दिया log to the base two, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहां पे बोल दिया x की पावर फोर, ध्यान देना बच्चा ये x की पावर है, पूरे लॉग की पावर नहीं है, ठीक है, इक्वल टू कुछ मैंने दे दिया, आ, क्या दे दूं क्या दे दूं, टू दे दिया, <laughs> ठीक है, हाँ सर ये पूरे की वैल्यू क्या है, इस पूरे लॉग की वैल्यू है टू। तो देखो बच्चा पार्टी इसको हम लोग कैसे करेंगे, इसको देखो ऐसे करेंगे, हम लोग ऐसा करते हैं कुछ, ये जो आपको दिया हुआ है x की पावर फोर, इसको मान लेते हैं n, ठीक है, a क्या है टू, l का वैल्यू कितना दिया है देखो टू, तो देखो हमेशा सड्डे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो, वैसे आप यहाँ पे देखो प्रॉपर्टी भी लगा सकते थे। ऐसा करते हैं इसको छोड़ो, प्रॉपर्टी लगाते हैं, मैं, मैं भी क्या कर रहा हूँ प्रॉपर्टी लगा देता हूँ। तो देखो भैया फोर आगे मल्टीप्लाई होगा, four into log to the base two mod x, ठीक है भाई, इक्वल टू कितना हो जाएगा टू। अब यहाँ पे ध्यान देखना, इसका मतलब क्या है sir, log to the base two mod x, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो, तो ये जो फोर है यहाँ पे डिवाइड होगा तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बच्चा पार्टी हाफ, एकदम सही। अब भाई साहब जरा यहाँ पे ध्यान देना, सर कहाँ पे ध्यान देना है, देखो यहाँ पे ध्यान देना है आपको कि जो ए है वो होगा टू, बिल्कुल सही, जो एन है वो होगा मॉड एक्स, बहुत सही, जो एल है एल होगा हाफ, एकदम सही। आप लगाओगे बच्चा पार्टी सड्डे नाल, तो देखो मॉड एक्स जो है इसकी वैल्यू हो जाएगी ए की पावर एल। अब आपको पता है मॉड कैसे हटता है, मॉड हटता है प्लस माइनस से, तो x आ जाएगा प्लस माइनस, ये दिया हुआ है रूट टू। लेकिन लोग भाई साहब अक्सर इसमें मिस्टेक कर देते हैं, इसमें पता है अक्सर क्या मिस्टेक कर देते हैं, अक्सर ये मिस्टेक कर देते हैं मॉड नहीं लगाते हैं, तो उनका आंसर सिर्फ प्लस आ रहा होता है रूट टू। तो बच्चा ठीक बहुत ध्यान से देखना, ठीक है, ये आ रहा है प्लस माइनस रूट टू और यही इसके आंसर, इसके दो आंसर आते हैं, ठीक है बच्चा ठीक। अब आप चाहो तो देखो आप ये यहाँ पे चेक कर सकते हो, क्या चेक कर सकते हो, यहाँ पे अब रूट टू अगर आप पुट कर दो, plus minus root two put कर दो, दोनों से आंसर आ जाएगा। ठीक है, चाहे माइनस करो चाहे प्लस करो, दोनों पुट कर लेना, एक्स की पावर फोर तो उसे पॉजिटिव बना ही देगा। ठीक है बच्चा, तो आंसर आ जाएगा। तो ध्यान रखना ये मिस्टेक आपको नहीं करनी है अगर अब तक ये मिस्टेक करते आए हो। अब देख लो बच्चा पार्टी, इसी में अगर सेकंड चीज मैं पूछ लूं <coughs> कि आपको मैं बोल दूं log to the base two x का क्यूब, ठीक है सर, ये दिया हुआ है आपको कुछ टू, फिर से देखो आपको x निकालना है। सर कैसे निकालेंगे, सिंपल क्या है, थ्री को देखो आगे ले जाओ। ओके सर, तो देखो जैसे आप थ्री को आगे ले जाओगे ये आ जाएगा log to the base two x equal to कितना होगा टू, यानी जो log to the base two जो x होगा ये आ जाएगा देखो टू बाई थ्री। अब भाई कंपेयर कर दो, n की वैल्यू कितनी है x, यहाँ पे भाई मॉड मत लगा देना तो आप पाप के भागीदारी बन जाओगे, ये सिर्फ इवन पावर में होता है। तो देखो यहाँ पे x आ जाएगा n, a आ जाएगा भाई साहब टू और l आ जाएगा कितना टू बाई थ्री। यानी सर इसका मतलब क्या है, मैंने कहा कोएग्जिस्टेंस देखो सड्डे नाल लगाओ तो n इक्वल्स टू ए की पावर l होता है, और देखो यही आंसर होता है, यही भाई साहब देखो आंसर होता है, एकदम सही, बहुत सही, यही आंसर होता है, ओनली वन आंसर। ठीक है सर, अब देखो भाई और भी प्रॉपर्टी देखते हैं। ठीक है, प्रूफ थोड़ा बहुत मैंने आपको फील दे दिया, उससे ज़्यादा कोई जरूरत है नहीं आपको प्रूफ लेने की। तो देखो भाई जैसे नेक्स्ट चीज मैं बोलता हूँ, नेक्स्ट चीज कितनी प्रॉपर्टी हो गई मेरे ख्याल से, जरा कमेंट करो, याद दिलाओ कितनी प्रॉपर्टी हो गई, छह हो गई ना। अब आती है देखो बच्चा पार्टी सातवीं प्रॉपर्टी। ठीक है सर, नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। अब देखो बच्चा पार्टी सातवीं प्रॉपर्टी क्या है कि अब की बार जो पावर है वो देखो बेस में होगी, ए की पावर एन और यहाँ पे दिया है एक्स। मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो रहा होगा ये पावर किस में है, बेस में है। तो देख लो बच्चा पार्टी ये किसके बराबर होता है, सिंपल ये क्या होता है, ये जो पावर होती है रेसिप्रोकल होके सामने आती है, मतलब वन बाई एन ये होता है लॉग ए मॉड एक्स। ध्यान देना यही आपकी मिस्टेक है क्योंकि आपको ये चीज पता ही नहीं थी, किसी ने बताया ही नहीं। ये तब होता है जब एन इवन होता है। देखो मैंने गलत लिख दिया है, मैंने गलत लिख दिया है, पावर किससे गई है, किससे गई है ना, हाँ, तो यहाँ देखो मॉड ए आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक्स, एकदम सही। लेकिन ये कब होगा, जब एन होगा इवन। ठीक है सर, अगर भाई साहब एन ऑड है तो ये हो जाएगा वन बाई एन, ये आ जाएगा लॉग। अब देखो किसी भी मॉड ऑड की जरूरत नहीं है तो इससे एन जो है एन हो जाएगा ऑड, बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही। मतलब अगर एन ऑड है तो मॉड की कोई जरूरत नहीं है और अगर इवन है तो मॉड की जरूरत है। तो ये भी देखो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, मुझे पता है मैक्सिमम लोगों ने, मुझे ये चीज पता है कि भाई साहब मॉड वाली कंसेप्ट पहली बार देख रहे होंगे। तो देखो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ये सारी प्रॉपर्टीज आपको क्या करना है, जैसा मैंने लास्ट लेक्चर में आपको याद होगा जब आखिरी में थैंक यू स्लाइड चल रही थी, थैंक यू स्लाइड के टाइम मैंने आपको बताया था कि आप एक फ्लैश पैड बना लो, एक बच्चा पार्टी आप लोग पॉकेट डायरी बना लो, उस पॉकेट डायरी में सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले प्लीज लिख लो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं। और ये रोज के रोज देखो तो एक दिन ऐसा आएगा कि सारे लॉग के आपको फॉर्मूले याद होंगे। आज से एक साल बाद भी आप देखोगे, अगर आप रोज देखते हो नियमित रूप से, हाँ खूब सारे फॉर्मूले हो जाएंगे। तो भाई साहब जब, जब आपकी मंजिलें इतनी जिद्दी हैं तो आपकी जो हौसले भी तो जिद्दी होने चाहिए। तो आपको क्या करना है मेरे बच्चों, आपको वो सारे के सारे फ्लैश पॉइंट में लिखने और रोज के रोज देखने। एक दिन ऐसा आएगा कि आपको सारे फॉर्मूले याद होंगे, और फॉर्मूले अगर याद होते हैं तो क्वेश्चन सॉल्व करने की ताकत आती है। फॉर्मूले याद नहीं होते तो ताकत नहीं आती, और अगर ताकत नहीं आएगी क्वेश्चन सॉल्व करने की तो कहां से नंबर आएंगे। तो ये चीज बच्चा पार्टी प्लीज जरूर करना है, सारे फॉर्मूले एक जगह लिख लेना, ठीक है सर। अब आती है देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है। हमने कौन कौन सी कर ली, हमने सम वाली कर ली, डिफरेंस वाली कर ली, मतलब सब्ट्रैक्शन वाली कर ली, इवन ऑड <laughs> पावर वाली खेली, उल्टा सीधा खेल लिया, और बेस चेंज जिसे बोलते हैं अपॉन वाली भी हमने कर ली। अब देखो बच्चा पार्टी एक और चीज होती है, जब भी कभी, ठीक है, ये प्रॉपर्टी कोई न्यू नहीं है, लॉग मानो कुछ एन एन हो गया, मतलब देखो सेम सेम हो गया, सेम सेम हो गया, तो देखो इसका वैल्यू बच्चा पार्टी हमेशा वन आता है, ठीक है, हमेशा वन आता है। कैसे आता है, कुछ लोग पूछ लेते हैं, बताओ भाई कि ये कैसे आया, बताओ भाई कि ये कैसे आया। तो देखो भाई ये कैसे आता है, ये देखो ऐसे आता है कि अगर आपको दिया है मानो लॉग एन एन, इसको मान लो एल, ठीक है, बेस चेंज से भी लोग प्रूफ कर लेंगे, ठीक है, तो इसको प्रूफ करा दे रहा हूं, ये मत बोलना ऊपर वाला आता नहीं है क्या, सब आता है मुझे, लेकिन फालतू में मैं आपको परेशान नहीं कर रहा हूं। तो देखो एन इक्वल्स टू, अब देखो ए का बिहेवियर एन करेगा, आप इसमें देखो सिर्फ सडन नल प्रॉपर्टी लगाओगे तो ऐसे ही पहुंच जाओगे। तो आपको पता है ये एन की पावर वन इक्वल टू कितना लिखा हुआ है, एन की पावर एल, यानी कि भाई देखो एल की वैल्यू कितनी लिखी होगी, एल की वैल्यू लिखी होगी वन, लॉग एन एन हमेशा आता है वन। ये चीज आपको ध्यान रखनी है मेरे क्यूट से, सुंदर से, बहुत ही ज्यादा प्यारे से बच्चों। अब देख लो बच्चा पार्टी, नेक्स्ट एक प्रॉपर्टी और होती है, वो प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर मैं आपसे बोल दूं ए लॉग, ठीक है, और फिर क्या बोल दूं मैं, कुछ बोल दिया, ए नहीं बोलता हूं, ऐसा करता हूं मैं कुछ ऐसे कर देता हूं, बी बोल देता हूं, B log to the base A N ऐसे लिख देता हूं। क्लियर है भाई? तो ये B log A N, clear है? तो देखो बी की पावर दिया हुआ है आपको लॉग ए एन, देख रहे हो भाई, बी की पावर दिया हुआ है आपको लॉग ए एन। अब जरा यहां पे ध्यान देना, ठीक है, तो देखो ये चेंज हो जाता है, क्लियर है, ये आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं। तो देखो जैसे इनको आप आपस में इंटरचेंज करोगे तो देखो ये कुछ ऐसा आ जाता है, ये आ जाता है एन, क्लियर है भाई, N log log to the base A और ये बी ऊपर चढ़ जाता है। ये भाई साहब देखो कुछ ऐसा आ जाता है। ये चीज आपको दिल दिमाग में एकदम बसा लेनी है, ये कुछ ऐसा आ जाता है। वाह सर क्या क्रिएटिविटी है, ग्रीन की जगह लाल, लाल की जगह ग्रीन, अक्षय कुमार का मीम याद होगा ना, ढूं, ठीक है भाई। तो देखो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये भी बहुत ज्यादा काम आएगी।
किसी का प्रूफ करने का मन है तो चलो भाई प्रूफ इसको कर लेते हैं। तो देखो भाई इसको हम लोग कैसे प्रूफ करेंगे, तो देखो भैया प्रूफ करने हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले बच्चा पार्टी हम देखो एल एच एस को उठा लेते हैं, ठीक है। जैसे बच्चा पार्टी हम लोग यहाँ पे एल एच एस को उठाएंगे तो देखो इससे ये समझ में आएगा आपको, ये बहुत ही सुंदरतापूर्वक समझ में आएगा कि जो बी की पावर जो बच्चा पार्टी लॉग ए एन है, ठीक है सर, ये जो बी की पावर लॉग ए एन है इसको हम लोग मान लेते हैं बच्चा पार्टी एल, ठीक है सर, ठीक है। अब देखो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग ये करने वाले हैं, ये जो लिखा हुआ है हम लोग देखो इसमें सड्डे नाल लगाते हैं यार, हम इसको ऐसा करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई साहब, तो, अ, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, तो यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना। इसको हम मान लेते हैं ए, ठीक है, ए तो पहले से दिया है, तो देखो इसमें हम लोग सड्डे नाल से इसको कंपेयर करते हैं। ये एक तरह से देखो बेस है, आपको पता है जो पावर होती है वो क्या होती है, वो सर देखिए लॉग की वैल्यू होती है, एकदम सही सर, पावर होती है लॉग की वैल्यू, और ये एक तरह से देखो नंबर है। आपको शायद समझ में आ रहा होगा, देखो मैं कैसे बच्चा पार्टी से कंपेयर कर रहा हूँ, देख लो सुंदर लग रहा है कि नहीं। मैंने देखो इसको क्या लिखा, इसे लिखा बच्चा पार्टी बेस, इसे बेला मैंने जो पावर होता है वो होता है लॉग, और ये बराबर आ गया एल। चलो माइट भी शायद ऐसे आपको नहीं समझ में आ रहा हो, अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसा करता हूं मैं, जो एल एच एस में जो बच्चा पार्टी इसकी जो मैंने वैल्यू एल ली है, मैं ऐसा करता हूं लॉग ले लेता हूं बोथ द साइड्स, मतलब टेक लॉग, सिंपल बच्चा मैं लॉग ले ले रहा हूं बोथ द साइड्स, ठीक है सर। अब देखो लॉग टू द बेस मानो मैं क्या ले लूं, चलो टेन ही ले लेता हूं, कुछ भी जब बेस नहीं दिया होता है लॉग लिखा होता है तो उसको हम लोग बेस टेन लेते हैं, जब एल एन लेते हैं तो भैया बेस ई लेते हैं। तो देखो मैंने लॉग टू द बेस जैसे जैसे यहाँ पे टेन लिया, देखो you will get log B की पावर, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये आ जाएगा लॉग ए एन, एकदम सही, and this will equal to log of L, ठीक है सर। अब एक चीज देखना, ये एक तरह से बताओ कौन सा फॉर्म है, ये देखो बी की पावर, देखो नंबर का बच्चा है, देखो पावर दिया हुआ है, यानी कि भाई ये देखो आगे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। देखो जैसे आप बच्चा पार्टी इसको देखो आगे आके मल्टीप्लाई करोगे तो देखो आगे आके मल्टीप्लाई करने पे ये आ जाएगा लॉग ए एन, ठीक है भाई, ये देखो आगे मल्टीप्लाई हो गया है और ये आ जाएगा लॉग। अब देखो यहाँ पे पता ही नहीं कि इवन है कि ये ऑड है, तो यहाँ पे मानो इवन होता, अगर मानो इवन आता तो देखो यहाँ पे मॉड भी आ जाता। आई होप सबको क्लियर होगा। अगर ये ऑड होता, समझे, जो पावर है ये अगर ऑड होती तब तो डायरेक्ट यहाँ पे मल्टीप्लाई होता, इवन होती तो यहाँ पे देखो मॉड आ जाता। लेकिन आपको एक चीज पता है, देखो लॉग बी लिखा हुआ है, इसका मतलब बी पॉजिटिव रहा होगा तभी तो ये हम लोग लिख पाए, अदरवाइज हमारे हाथ बंध जाते। तो अगर ये पॉजिटिव है तो आपको पता है ये मॉड जो होगा बच्चा पार्टी, ये देखो प्लस से ही खुलेगा। ये देखो बहुत बेसिक सी चीजें, इसी में आपको बच्चा पार्टी ध्यान देना है। देखो मैंने क्या करा, मैंने क्या करा भैया, अगर ये इवन होता तो यहां मॉड आता, ऑड होता तो मॉड नहीं आता, कोई और डेसिमल वैल्यू होती तो भाई कुछ भी नहीं आता। डेसिमल वैल्यू में आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई भी भाई साहब पंगा नहीं है। चलो यार, या तो मॉड आता या तो नहीं आता, इतना ही सोचो, उससे ज्यादा मत सोचना। क्वेश्चन आए तब सोचना, यहीं पे अपनी सोच खराब मत कर लेना। हमने क्या करा भाई, ये इवन ऑड कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पे मॉड आ सकता था, लेकिन देखो भैया बी आपको पॉजिटिव दिया है क्योंकि लॉग के अंदर लिखा है, तो ये ध्यान रखना जो चीज लॉग के अंदर लिखी रहती है वो प्लस से खुलती है। तो मॉड भी भाई साहब मैंने यहाँ पे बी लिख दिया और इक्वल टू कितना आ गया बच्चा पार्टी, यहाँ पे लॉग एल आ गया। I hope बच्चा पार्टी सबको क्लियर होगा, ठीक है सर। अब जरा यहाँ पे सब लोग ध्यान दे दो, सर क्या ध्यान देना है सर? चलो भाई साहब देखो क्या ध्यान देना है, हमें दिखे तो पहले क्या ध्यान देना है। हाँ यहाँ पे आओ, तो देखो भाई हम लोग कहाँ तक पहुँच गए कि log a n, log a n into क्या है बच्चा पार्टी, लॉग ऑफ जो बी दिया है, एकदम सही, जो लॉग ऑफ बी दिया हुआ है, ये वैल्यू बच्चा पार्टी देखो लॉग एल के बराबर दिया हुआ है। Okay sir, okay sir, okay sir. अब जरा यहाँ पे और ध्यान देना, इसको आप लिख सकते हो लॉग एन, ठीक है, बेस बच्चा टेन है, जब मैं बेस ना लिखूं मतलब बेस टेन है, तो देखो इसको कैसे लिख सकते हैं, लॉग नीचे बेस टेन अपॉन क्या लिख सकते हैं बच्चा party, log of a and this will equal to log b को नीचे भेज दो, इससे आ जाएगा लॉग एल अपॉन कितना आ जाएगा बच्चा पार्टी, लॉग बी। थोड़ा सा फालतू का मैं यहाँ पे देखो खिचड़ी पका रहा हूं, लेकिन मैं प्रूफ दे दे रहा हूं जिसमें कि जो लोग प्रूफ जानना चाहते हैं उनको बच्चा इसका प्रूफ मिल जाए। अदरवाइज भाई स्टे हैप्पी, प्रूफ नहीं भी समझ में आता है तब भी ठीक है, क्योंकि आपको सिर्फ बच्चा क्वेश्चन सॉल्व करना सीखना है इस चैप्टर में। अब यहाँ पे ध्यान दो, लॉग एल से नीचे आ जाओ तो देखो ये क्या आ जाएगा, log n upon log L. मैंने क्या करा भाई, मैंने लॉग एल को यहाँ नीचे ले आया हूँ, ठीक है ना, इसको नीचे ले आया हूँ, देखो इसको मैं भाई साहब ऊपर भेज दे रहा हूँ, तो ये आ जाएगा लॉग ए और अपॉन में क्या आ जाएगा बच्चा पार्टी, ये आ जाएगा लॉग ऑफ बी। ठीक है सर, इससे हमें क्या मिला सर, मैंने देखो इससे ये मिला आपको, देखो इससे ये मिला कि जो log to the base L N है, this will equal to log to the base B A. एकदम सही है सर, एकदम सही है सर। अब जरा एक चीज बताओ बच्चा पार्टी, अगर मैं कुछ ऐसा करूँ, अगर मैं कुछ बच्चा पार्टी ऐसा करूँ, कैसा करोगे सर, कैसा करोगे? चलो भाई साहब देखो एक काम मैं और भी कर सकता था यहाँ पे, ठीक है ना, एक काम और भी कर सकता था। एक्चुअली जो प्रूफ करना है ये फॉर्मेट यहाँ से मैं तो कर सकता हूँ, लेकिन यार आपको मे बी शायद दिक्कत आ जाए देखने में। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से यहाँ देखो इसकी रेसिप्रोकल ले ले रहा हूँ, ठीक है, ईजीएस्ट पॉसिबल स्टेप में मैं कर रहा हूँ। ये आ जाएगा भाई साहब लॉग एल और अपॉन कितना आ जाएगा, log of n equal to आ जाएगा लॉग ऑफ बी और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा लॉग ऑफ ए। एकदम सही। अब बताओ बच्चा पार्टी, जैसे इसको आप लॉग में कन्वर्ट करोगे तो देखो ये आ जाएगा लॉग, ठीक है सर, बेस होगा एन, नंबर होगा एल, एकदम सही। इसका रेसिप्रोकल लिया तो ऐसे ही आपको दिख रहा होगा। और जैसे लॉग में कन्वर्ट करोगे, जो मैंने बेस चेंज थ्योरम बच्चा पढ़ाई थी, ये देखो इसके बराबर आ जाएगा। एकदम सही भाई, एकदम सही। अब जरा यहां ध्यान दो भाई, इसको मैं अगर कुछ बच्चा पार्टी एल वन मान लूं, ठीक है। इसको मैं कुछ बच्चा पार्टी एन वन मान लूं और इसको कुछ मैं बच्चा पार्टी ए वन मान लूं। देखो सुंदर सा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। तो आपको पता है यहां से आप ये कमेंट बाजी कर सकते हो कि N one equals to A one की पावर एल वन। हाँ सर, ऐसा आप कमेंट कर सकते हो। तो देख लो भाई पीछे वाले पेज में जैसे जाओगे तो देखो यहां से क्या आ जाएगा, एन वन का वैल्यू कितना है सर, एल है, एकदम सही, एल है ए वन की वैल्यू नहीं, ये किसकी वैल्यू थी भाई, हाँ एन वन की वैल्यू, ठीक है, एन वन की वैल्यू एल है, ए वन की वैल्यू एन है। तो देखो एन की पावर लॉग ए बी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एन की पावर, ये हो जाएगा लॉग ए बी, एकदम सही। अब देखो भाई एल की वैल्यू एन की पावर लॉग ए बी आपने निकाल ली, लेकिन आपको पता है कि देखो आपने शुरुआत कहां से करी थी, आपने शुरुआत करी थी बी की पावर लॉग ए एन को देखो एल मान के आपने शुरुआत करी थी। थोड़ा सा ये अटपटा सा प्रूफ है बट it's fine यार, सीखना है हम लोगों को, ठीक है। बहुत से लोग इसे बहुत मेथड से करते हैं, ठीक है ना, कुछ मेथड सही भी नहीं होते हैं, तो कुछ ऐसे मेथड आप कर सकते हो जिससे आप प्रूव नहीं कर रहे होगे, जिससे बच्चा पार्टी आप वेरीफाई कर रहे होगे, ठीक है ना। तो ध्यान देना, वेरीफाई करना अलग चीज होती है, प्रूफ करना अलग चीज होती है। ये जो थोड़े स्टेटमेंट है मैंने उन बच्चों के लिए बोला है जो अपने कुछ चुन्नू मुन्नू मेथड से कर देंगे और कहेंगे देखो हमने तो शॉर्टकट कर दिया, ऐसा नहीं है बच्चा। ये देखो इसका एग्जैक्ट प्रूफ है। अब यहां पे देखो जैसे आप लोग पहुंचोगे तो एल देखो एन की पावर लॉग ए बी आपने निकाल लिया, लेकिन इस पेज में देखो एल माना था बी की पावर लॉग ए एन, तो देखो बी की पावर लॉग ए एन ये था, तो देखो इससे आपको प्रूफ ये समझ में आ गया कि ये दोनों देखो बराबर होते हैं। और देखो बच्चा पार्टी फाइनली हुआ क्या है, इन दोनों को जैसे आप देखोगे ये देखो इंटरचेंज हुआ है, समझे ना, ये देखो इंटरचेंज हुआ है और ये इंटरचेंज होके यहां पे पहुंचा है। इन शॉर्ट प्रूफ की ऐसी की तैसी, आप एक बार ऐसा करना, इसके बाद आप अपनी कॉपी खोलना, बिना देखे प्रूफ लिखने की कोशिश करना, प्रूफ तब तक लिखना, सोचना, सॉल्यूशन मत देखना, तब तक सोचना जब तक खुद ना स्ट्राइक कर जाए, अगर आपका प्रूफ सीखने का मन है। और अलग से अगर आप प्रूफ नहीं भी सीखते हो तब भी बेटा आपका काम चल रहा है, इसमें आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। मैंने ये वाली चीज करके दिखा दी है क्योंकि मुझे हेंस प्रूफ्ड लिखने का बहुत ज्यादा मन करता है, और देखो भाई साहब मैंने ये प्रूफ कर लिया है। अब देख लो भाई साहब समरी दे देता हूं प्रॉपर्टीज की। देखिए मैंने आपको क्या क्या प्रॉपर्टीज पढ़ाई। मैंने सबसे पहले आपको ये पढ़ाया, प्रूफ देखो सबके दिए, ऑलमोस्ट सबके दिए कि लॉग ए एन होता है लॉग अल्फा की पावर एन, लॉग अल्फा की पावर ए, मतलब ऊपर वाला लॉग ऊपर वाला अपन लॉग नीचे वाला। फाइनली चल के आप इसका बेस टेन भी ले सकते हो, ई भी ले सकते हो, लेकिन हाँ अल्फा अल्फा ऊपर नीचे बेस बच्चा पार्टी एकदम सेम होना चाहिए, जैसा हमने सबसे आखिरी प्रॉपर्टी में इसका हेल्प से मैंने प्रूफ किया। प्रूफ कोई बात नहीं, एक आइडिया देना था मैंने दे दिया। दूसरे में अगर रेसिप्रोकल्स लिखे हो, यहां पे वन बाई थ्री हो तो यहां पे थ्री होना चाहिए, यहां पे थ्री हो तो यहां वन बाई थ्री होना चाहिए। मेरी बात समझ रहे हो ना? यहां अल्फा की वैल्यू अगर वन बाई थ्री तो यहां थ्री होना चाहिए, और यहां पे अल्फा की वैल्यू थ्री तो यहां वन बाई थ्री। तो आंसर हमेशा क्या आता है देखो भाई माइनस वन आता है। नीचे मैंने लिखा हुआ है ब्रैकेट में, वही चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट में आते हैं भाई साहब, अगर बेस सेम है तो देखो नंबर मल्टीप्लाई हो जाता है, बेस वही रहता है।
ठीक है सर। उसके बाद में अगर भाई साहब देखो बेस सेम है, अगर बच्चा पार्टी बेस सेम है और ओवरऑल सब्ट्रैक्ट हो रहा है तो नंबर देखो डिवाइड हो जाता है, बेस देखो बच्चा पार्टी सेम रहता है। फिर देखो दो तीन इसके हम लोगों ने क्वेश्चन कर लिया बच्चा। फिर ये क्वेश्चन आया, मैंने कहा इसको बहुत से लोग देखो कैंसिलेशन थ्योरम बोल देते हैं, तो देखो अंग्रेजी हम पढ़ने नहीं आए हैं, हम लोग भाई साहब कंसेप्ट लॉग के पढ़ने आए हैं। तो मैंने कहा देखो बेस सेम है तो आंसर एन आता है, पर हाँ इसका जरूर ध्यान रखना है कि चीजें मीनिंगफुल होनी चाहिए, जो नेपियर बाबा बोल के गए थे वो चीज होनी चाहिए। फिर ये कोई नई चीज आई, मैंने कहा एन ऑड है तो यहाँ पे सिर्फ एक्स आ जाएगा, प्रॉपर्टी में जैसे पावर को बाहर मल्टीप्लाई करोगे, और अगर यहाँ पे इवन है तो मॉड आ जाएगा। अकॉर्डिंगली आपको चीजों को सोचना है, ठीक है सर। नेक्स्ट चीज क्या आती है, मैंने कहा यही चीज अगर बेस में हो रही है, बेस का पावर रेसिप्रोकल होके आता है तो यहाँ इवन है तो मॉड आता है, ऑड है तो मॉड नहीं आता है। उसके बाद में क्या चीज है सर, सेवन प्रॉपर्टी, अच्छा दो प्रॉपर्टी सेम सेम का लॉग बच्चा पार्टी वन आता है, और साथ में बच्चा party B log A N, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है क्योंकि इसका भैया बहुत अच्छे सवालों में यूज हो जाता है। तो बच्चा प्लीज इस प्रॉपर्टी के साथ धोखा ना करें, ये प्रॉपर्टी आपको सिर्फ याद होनी चाहिए, ठीक है। प्रूफ प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं, ये सिर्फ मैंने उनके लिए दे दिया जिनका मन करता है, अदरवाइज आपको प्रूफ आता है नहीं आता है। अगर जेईई में सवाल आएगा तो आप दोनों सेम लेवल पे हो, तो प्लीज मेरी बात मान लो, नीचे कमेंट कर दो मानते हैं, और कृपया करके प्लीज ये बातें जरूर मानना, ठीक है भाई। तो देखो मैं सितारा लगा दे रहा हूं, वैसे सब चीजें ब्रैकेट के अंदर मैंने लिखी हुई हैं जो चीजें आपको आनी चाहिए, पर फिर भी मैं सारी जगह देखो सितारा लगा दे रहा हूं कि ये सब चीजें आपको अपने फ्लैश पैड में ही जरूर लिख लेनी है, जैसा मैंने लास्ट टर्न में बताया था। और क्या लास्ट टर्न में आप लोगों ने एंड क्रेडिट्स देखे थे? एंड क्रेडिट सीन था लास्ट में, मैंने शुरुआत में कोई एंट्री नहीं मारी थी, आखिरी में एंड क्रेडिट सीन है। आई होप भाई सबने देख लिया होगा। ये देखो भाई ये फोर्थ हो गया है और ये थर्ड है, अगर देखा था तो कमेंट कर देना देखा था। मस्ती के साथ पढ़ाई करते रहें, सिर्फ पढ़ाई ना करें, ठीक है, मस्ती के साथ पढ़ाई करें, खूब मस्ती करें और खूब ज्यादा पढ़ाई करें, कभी भी बच्चा मायूस ना हो। और जीवन इसी का नाम है, हँसते खेलते पढ़ाई करना, ठीक है। आप जो आपको लेजेंड बनना है तो लेजेंड बनने की निशानी यही है, दुख के साथ काम नहीं करना है, हमेशा खुश रह के काम करना है। यही आईआईटी है, यही जेईई मेंस है, यही जेईई एडवांस है और यही बाबा का ज्ञान है। तो भाई साहब देख लो, ये सारी प्रॉपर्टी आपने देख ली है कि आप क्वेश्चन करने को तैयार हो तो बच्चा पार्टी रेडी हो जाओ, कोई भी किसी प्रॉपर्टी पे शक नहीं करेगा, सारी प्रॉपर्टी बच्चा पार्टी एकदम सही लिखी है, प्रूव करने का प्रयास किया है, लेकिन आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है, प्रूफ प्रूफ जितना आ गया आ गया, बस प्रॉपर्टी अप्लाई करनी सीखनी है। अब देखो बच्चा पार्टी, जैसे ये सवाल आता है, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो देखो क्या आ जाएगा, लॉग हाफ, और यहां भी क्या होगा हाफ, साइन थर्टी हाफ होता है, कॉस थर्टी हाफ होता है, देखो सेम सेम का आंसर वन आता है, ठीक है बच्चा पार्टी, इसको याद याद नहीं मतलब सॉरी, सेम सेम जब होता है तो आंसर देखो वन आता है। अब इसे एज इट इज आपको याद होना चाहिए, कहां प्रूफ किया है देखो लॉग एन एन लिखा है, सेम सेम में आंसर वन आता है, ठीक है सर। नेक्स्ट चीज में आ जाओ, ये बच्चों ध्यान रखना, ये देखो 1.3 बार है, ठीक है। तो देखो ये लिखा क्या है, ये लिखा हुआ है लॉग फोर बाई थ्री जो इटसेल्फ 1.3 बार है, ये भी लिखा है 1.3 बार। तो देखो सेम सेम में फिर से आंसर क्या आता है बच्चा पार्टी, 1 ही आता है, इसका आंसर भी हो जाएगा 1, ठीक है सर। नेक्स्ट चीज में आ जाओ, चलो बेटा यहाँ देख लो। अब देखो बच्चा एक चीज मुझे बतानी है, एक प्रॉपर्टी बोल लो, जो बोल लो, ऑब्जर्वेशन बोल लो, जो बोलना है आप बोल लो। तो देखो इसको मैं बोल देता हूं property number 10। Sir property number 10 क्या है? मैंने कहा देखो भाई प्रॉपर्टी नंबर 10 है, अगर कोई आपसे बोल दे लॉग ए वन, ठीक है, बेस ऑब्वियसली फिर से मीनिंगफुल होना चाहिए। मैं आखिरी बार लिख रहा हूं, ये बार बार नहीं लिखूंगा, ठीक है, समझ रहे हो, लिखूंगा जरूर, टेंशन ना लो। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, इसका आंसर हमेशा आता है 0, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जय बाबा की। तो देख लो भाई जैसे इसको भैया करोगे तो ये देखो ऐसे कुछ लिख दोगे। तो देखो बच्चा इसका प्रूफ क्या है, इसका प्रूफ यही है कि n को ले लो 1, a की वैल्यू a है, ठीक है बच्चा पार्टी, सबको क्लियर है। तो आप क्या कर सकते हो, ये जो log a1 दिया हुआ है इसको आप बोल सकते हो l। अब देखो इसमें कुछ क्रांतिकारी युवक बोलते हैं कि सर आपने कहा था ये 1 नहीं हो सकता, गलत, मैंने कहा था बेस 1 नहीं हो सकता, नंबर 1 हो सकता है, क्योंकि नंबर सिर्फ बच्चा ग्रेटर देन 0 होता है। मैंने ये सब चीजें आपको बताई हुई हैं। तो देख लो भाई सड्डे नाल लगाएगा तो n इक्वल्स टू ए की पावर l होगा। तो बताओ भाई साहब आपको पता है कि l को 0 रखना ही पड़ेगा ना, l को जैसे आप 0 रखोगे तो देखो l 0 रखते ही a की पावर 0 1 आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ये सीखना है कि log 1 is always 0 as it is, याद रखना, log of 1 पूछ लिया है तो इसका आंसर बच्चा पार्टी हमेशा 0 होगा। अगर मानो कभी ऐसे पूछ लिया आपसे कि log to the base 2 minus two one, तो भाई पीट देना, ये डिफाइन नहीं होता है, बाबा लोग डिफाइन करके नहीं गए, बेस कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। किसी ने बोल दिया भाई लॉग ऑफ 0 बताओ, तुरंत भाई साहब पीट देना, ठीक है, यहाँ 2 लिख दिया, पीट देना, क्योंकि लॉग 0 भी भाई साहब डिफाइन नहीं है, क्योंकि नंबर क्या लिखा है भैया, ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, तभी लॉग हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। किसी ने पूछ लिया भाई साहब कि लॉग ऑफ यहाँ पे दे दिया 2 और यहाँ दे दिया माइनस सेवन, बस अब की बार तो पीट ही देना, ये सब चीजें डिफाइंड नहीं है और ये सब कोई अगर पूछता है तो वो पगला है। कृपया करके इन फालतू बातों में अपना वक्त ना बर्बाद करें। स्टूडेंट्स में जनरली क्रेज होता है, फालतू बातें आपस में क्या करते हैं, मुद्दे की बातें करते नहीं है, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ आते हैं, ये जैसे सवाल पूछा है तो देखो मुझे उम्मीद है ये सब चीजें सभी को आती होंगी। जैसे दिया log to the base 10, number दिया है 1, तो लॉग 1 इज 0, बस आप यहीं पे इसको छोड़ दो। नेक्स्ट आता है भाई, इसको अगर आपको निकालना है तो देखो ये भी आप जानते हो, इसको आप लिख सकते हो log to the base 2, और sine square x plus cos square x कितना होता है 1, तो log 1 is again 0, तो इसलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा भाई साहब, इसका आंसर आ जाएगा 0। आई होप भैया सबके एकदम दिल दिमाग में बस रहा होगा। अब आता है नेक्स्ट चीज, इसकी वैल्यू निकालनी है तो देखो ये देखो 0.6 बार दिया है मेरे बच्चे, तो देख लो ये क्या होता है, ये देखो लॉग सीधा उल्टा है, ये थ्री बाई टू है बेस, और 0.6 बार क्या होता है, ये होता है टू बाई थ्री, तो इसका आंसर होता है बच्चा पार्टी माइनस वन।
ओके सर, सर एक तरह से लिखा क्या मैंने कहा फॉर्मेट यही है जो मैंने बताया था, log alpha one by alpha format की ये चीज़ है। ओके सर, हाँ बेटा इस फॉर्मेट की चीज़ें हैं। ओके सर, देखो नेक्स्ट चीज़ आती है, नेक्स्ट चीज़ क्या है बच्चा पार्टी, ये तो इसको भी भैया निकाल लेना हर कोई, आपको पता है ये लिखा हुआ है लॉग वन बाई एट, ठीक है, पॉइंट टू फाइव होता है वन बाई एट एट, फिर से लॉग सीधा उल्टा है तो इसका आंसर कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी, माइनस वन हो जाएगा। I hope ये सबको भैया क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज देख लो, ये वाला क्वेश्चन देख लो, अब इस वाले क्वेश्चन में देख लो। अब देखो ये जो दिया है, मैं ऐसा करता हूँ इसको अल्फा मान लेता हूँ टू माइनस रूट थ्री को, ठीक है। अब ऐसा करो इसको भैया रैशनलाइज कर दो, ऊपर नीचे रैशनलाइज कैसे करते हो, टू प्लस रूट थ्री से, ठीक है, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री। अब आपको पता है ऊपर क्या होगा, टू का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, जो कितना होता है बच्चा party, one upon two root three हो जाएगा, ठीक है भाई, ये तो वन हो जाएगा, ऊपर नीचे ही हो जाएगा। अब देखो आपको पता है what is one upon alpha, यह आ जाएगा one upon two plus root three, एकदम सही, बहुत सही। तो देखो आप ये चीज देख सकते हो, आप क्या देख सकते हो कि सर ये जो सवाल आपने पूछा है, ये सवाल क्या है सर, सिंपल सी चीज है, ये हो जाएगा log two minus root three कितना है, अल्फा है, ये वन बाई अल्फा है, तो फिर से सीधा उल्टा कितना हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है भाई। तो देखो ये इसके बराबर हो जाएगा। I hope सबको क्लियर हो रहा होगा। अब देख लो बच्चा पार्टी, इसके बाद ये जो सवाल है इस वाले क्वेश्चन को और कोई ट्राई करो, ठीक है, जल्दी से पॉज जरूर कर लेना, आप लोग पहली बार लॉग पढ़ रहे हो। तो देखो भैया कैसे करेंगे, रूट सेवन लिखा है तो इसको लिख देंगे बच्चा पार्टी सेवन की पावर हाफ। सर ये क्या हो जाएगा, मैंने कहा इसको लिख सकते हैं बच्चा पार्टी सेवन की पावर फोर, ठीक है भाई, सेवन की पावर फोर। अब यहाँ पे ध्यान दो, अब देखो लॉग की प्रॉपर्टी कैसे इसमें लगती है, बहुत ध्यान से देखना। अब देखो आपको बहुत बढ़िया से पता है फोर आगे आके मल्टीप्लाई होगा, तो देखो फोर इवन नंबर है, तो देखो यहाँ पे आ जाएगा मॉड ऑफ सेवन, ठीक है भाई। अब सेवन की पावर हाफ है, अब ये ध्यान देना लोग यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, तो देखो अगर ये हाफ है तो देखो रेसिप्रोकल होके यहाँ पे डिवाइड होगी, क्लियर भाई, हाफ है तो देखो रेसिप्रोकल होके डिवाइड होगी, तो रेसिप्रोकल होके डिवाइड होगी तो यहाँ पे सिर्फ आपको क्या लिखना है भाई, सेवन ही रखना है, ठीक है बच्चा। अब यहाँ पे ध्यान दे दो, आपको पता है मॉड ऑफ सेवन सेवन होता है, तो देखो ये एक तरह से लिखा हुआ है log seven seven, mod seven seven होता है बच्चा, तो लॉग सेम सेम कितना होता है, वन होता है। सिंप्लीफाई करना, हाफ ऊपर जाएगा तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा एट। I hope भैया सबको क्लियर है। तो देखो आसान आसान से क्वेश्चन है, ये से मैंने प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन अभी दिए हुए हैं। ये वाला क्वेश्चन देखो भैया, पॉज करके सब लोग इसको ट्राई करो। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या होगा बच्चा, इसे लिख सकते हो लॉग ऑफ फाइव की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, फाइव रूट फाइव यही होगा। इसको लिख सकते हो फाइव का क्यूब। अब क्या करेंगे सर, ये थ्री जो है आगे आके मल्टीप्लाई होगा, एकदम सही, बचेगा लॉग ऑफ फाइव। अब देखो आपको पता है जो थ्री बाई टू है फ्रैक्शन है, आगे आके जैसे आप इसको डिवाइड करोगे तो आपको पता है ये भी कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी, ये भी देखो फाइव हो जाएगा। अब देखो आप क्लियरली बता सकते हो what is log five five, ये ध्यान रखना थ्री बाई टू देखो रेसिप्रोकल होके आएगा तो नीचे डिवाइड करना है, यहाँ कुछ भी लिखा हो इसको नीचे डिवाइड करना है। तो कुछ लोग भैया टू बाई थ्री लिख देते हैं भूल से, तो ध्यान रखना है नीचे लेके गए, जो भी दिया उसको नीचे लेके चले जाओ, तो ये तो वन हो जाएगा, यहाँ थ्री थ्री से थ्री, थ्री से थ्री कटेगा, आंसर आ जाएगा टू। आई होप भैया सबको क्लियर हो रहा होगा, आसान आसान से क्वेश्चन है। इसके बाद भैया ये वाला सवाल आता है, ठीक है, ये भैया बहुत प्यारा सवाल है। तो देखो इस वाले सवाल को हम लोग कैसे करेंगे, पहले हम लोग भाई साहब इसकी वैल्यू निकालते हैं। तो देखो इसकी वैल्यू हम लोग कैसे निकालेंगे, इसे लिखते हैं log to the base three, twenty seven को लिखते हैं थ्री के क्यूब का क्यूब, एकदम सही, थ्री के क्यूब का क्यूब। अब यहाँ पे ध्यान दो, पावर मल्टीप्लाई होती है तो यह आ जाएगा लॉग थ्री, थ्री की पावर नाइन। आई होप सबको क्लियर हो रहा होगा, थ्री थ्री जा नाइन। अब देखो भाई ये जो नाइन है देखो आगे आके मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा लॉग थ्री थ्री। अब देखो लॉग थ्री थ्री कितना होगा, लॉग थ्री थ्री होगा वन, ठीक है, तो बच्चा कितना नाइन, मतलब सर ये पिंकी का आंसर कितना आ चुका है, पिंकी का आंसर सर देखो नाइन आ चुका है। अब यहाँ पे ध्यान दो, अब देखो ये सवाल कैसा बचा, अब मैं आपको कर सकता हूँ एक भी स्टेप में, ठीक है भाई। अब देखो ये सवाल क्या बचा, यहाँ पे सब लोग ध्यान देना, इसकी वैल्यू देखो नाइन है, तो अब देखो इत, इतना मैं सॉल्व कर रहा हूँ जितना देखो ब्लैक से लिखा हुआ है, ठीक है भाई, इतना मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो ब्लैक वाले का आंसर कैसे निकालोगे, आपको पता है ये लिखा है लॉग बेस कितना है थ्री और ये कितना है, ये है नाइन, तो आपको पता है ये होगा log to the base three, three का स्क्वायर। अब ये टू देखो आगे आ जाएगा तो बचेगा लॉग थ्री थ्री जिसकी वैल्यू वन होती है। देखो मैंने डायरेक्ट लिख दिया बच्चा, तो देखो इस ब्लैक वाले की वैल्यू आ चुकी है टू। अब देखो कितना ये क्वेश्चन बचा है, ठीक है, तो देखो इसका आंसर मैं लिखने जा रहा हूं, कैसे लिखूंगा। अब देखो ब्लैक तक की वैल्यू टू आ चुकी है, तो बचा क्या सर, लॉग बेस टू, एकदम सही, लॉग बेस टू और ये है टू, एकदम सही। Sir what is two two, log base two two, मैंने कहा सर ये होता है वन। अब इसकी वैल्यू वन पुट करो, बचेगा क्या, बचेगा sir log two one. What is log two one, it is zero. ये होगा आंसर, ठीक है। इसमें मिस्टेक मत करना बच्चा पार्टी, बिल्कुल इसको ध्यान रखना। अब देखो एक चीज बच्चा पार्टी मैं और बताना चाहता हूँ, लोग देखो कॉमन मिस्टेक क्या करते हैं, यहाँ पे देखो मैं आपको कॉमन मिस्टेक बता रहा हूँ। तो देखो ये मिस्टेक नहीं करना है, ये मैं हर साल पढ़ाता हूँ बच्चे, ये पता नहीं अगर मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, जैसे किसी बैच में पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, तो बच्चे इंस्टाग्राम में यही भेजा करते हैं, खूब सारे बच्चे इंस्टाग्राम में यही चीज़ भेजा करते हैं। अगर मैं कभी ऑफलाइन पढ़ा रहा होता हूँ तो उस टाइम भी बच्चे आके यही पूछा करते हैं, यही मिस्टेक करते हैं। ध्यान देना भाई साहब, Log a x की पावर जो n है, ठीक है, ये होता है n into log a x. अब रोना नहीं सर इवन ऑड का ख्याल नहीं रखा, बेटा इवन ऑड का ख्याल तुम रख लेना, मैं एक पर जनरल सी प्रॉपर्टी बता रहा हूं कि हाँ n आगे आके मल्टीप्लाई हो जाता है, इवन ऑड वो तुम देख लेना सवाल में, ठीक है, मान लो ये वाली बात। अब यहां पे जरा ध्यान दो बच्चा पार्टी, यहां पे क्या ध्यान दोगे, अगर मैं बोलूंगा log to the base a x raised power n, whole raised power n, देखो डिफरेंस क्या, बच्चे ना तो इसमें क्या कर देते हैं, इसमें भी आगे आके मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो भाई साहब ये देखिए ध्यान रखिए कि ये जो ऊपर हमने जो किया हुआ है ये करेक्ट है, लेकिन जो नीचे हमने किया है ये बच्चा पार्टी देखो इनकरेक्ट है। अच्छा हाँ, log x की पावर n, जब देखो ये x की पावर होगी तब आगे आता है एकदम से, लेकिन जब ये पूरे की पावर होती है तब ये आगे नहीं आता है। तो ये देखो बच्चा पार्टी कॉमन मिस्टेक है, जितने लोग कॉमन मिस्टेक ये करते थे वो लोग सीएम लिख देना, सीएम दिल में समझ जाऊंगा कि ये लोग कॉमन मिस्टेक ये करते थे। तो ध्यान देना ये x की पावर नहीं है, ये बताओ किसकी पावर है, ये भाई पूरे लॉग की पावर है। हाँ ये पूरे लॉग की पावर है, यहाँ पे सिर्फ x की पावर। तो ग्रीन का मतलब ये सही है, रेड का मतलब ये गलत है, ठीक है। तो सर इसकी वैल्यू होगी क्या, कुछ नहीं, इसको ऐसे ही छोड़ते हैं, log a x की होल पावर n है, इसको हम फर्दर सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है, can not further can not simplified further by property. हाँ कुछ वैल्यू वैल्यू अगर निकाल लो लॉग ए एक्स की फिर पावर कर दो, वो अलग बात है, ठीक है। Can not simplified more using log property. अब भाई साहब देखो यहाँ पे कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है, बहुत ध्यान से सुनना कि आपने कोई देखो लॉग की प्रॉपर्टी बच्चा पार्टी यूज करके इसे फर्दर सिंप्लीफाई कर दिया, ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन हाँ हाँ जनरली सिंप्लीफाइड कर सकते हो। पता चला लॉ लॉग एक्स की वैल्यू टू आ गई, एन की वैल्यू सेवन होगी तो टू की पावर सेवन आ जाएगा। परंतु कोई तुम सोचो कि लॉग की प्रॉपर्टी लग जाएगी तो भाई साहब नहीं लगनी। अब अगर मेरी बातों से आप कंफ्यूज हो गए हो तो ये ध्यान रखो लॉग एक्स की पावर एन आगे एन मल्टीप्लाई होगा, इसमें नहीं होता है, इतना बच्चा पार्टी आपको ध्यान रखना है। ठीक है सर, समझ में आ गया सर। हाँ बेटा अब जरा ध्यान दो, हाँ सर इसमें ध्यान दो, बहुत प्यारा सवाल है। <laughs> अब देखो भैया इस वाले सवाल को कैसे करेंगे, इसको मैं लिख सकता हूं भाई log tan of one degree, एकदम सही, वन डिग्री मैं डिग्री लिख नहीं रहा हूं, into log of tan of two degree, ठीक है, डिग्री है भाई टू लिख नहीं रहा हूं, चलो लिख देता हूं यार, पता चला किसी ने बहुत खतरनाक चीज कर दी। अब देख लो भाई ऐसे ही देखो चलते रहेंगे चलते रहेंगे चलते रहेंगे, ये आ जाएगा log tan 45 डिग्री, हाँ 45 आएगा, यही चलता रहेगा चलता रहेगा। और आखिरी में क्या दिया है, log tan of 89 degree, एकदम सही बात।
अब देखो बच्चा इसको हम लोग कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं। देखो ये तो आपको पता ही है, ये चीज़ देखो मल्टीप्लाई डॉट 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 मतलब मल्टीप्लाई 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 हो रहा है। मुझे दिख रहा था, मैंने डॉट डॉट किया था पर कैमरे में नहीं दिख रहा था, कैमरे के लिए मैंने ऐसा बनाया। अब देखो बच्चा इसको हम लोग कैसे करेंगे। आपको पता है कि लॉग 45 इसको लिख सकता हूं मैं लॉग ऑफ वन। अभी रोना नहीं कि सर इसमें बेस नहीं दिया है, बेस नहीं दिया तो क्या हुआ, बेस टेन है, मतलब ये किसका केस है सर, ये कॉमन लॉग का केस है, एकदम सही। यहाँ पे कॉमन लॉग मतलब बेस टेन है, ठीक है सर। अब आपको पता है what is log one, log one zero होगा। अब बताओ यार, एक जीरो पूरे तालाब को जीरो कर देगा, इसकी वैल्यू देखो जीरो आ गई बच्चा पार्टी। अगर इसकी वैल्यू जीरो आ गई तो सबकी वैल्यू कुछ भी आती रहे, हमें निकालने से कोई मतलब नहीं, ये जीरो सबसे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा भाई साहब, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो देखो जितनी प्रॉपर्टी मैंने अब तक बताई है, इन प्रॉपर्टीज को आपको ध्यान रखना है। सिमिलरली जरा ये वाला क्वेश्चन देखो, ठीक है, पहले भैया सॉल्व जरूर कर लेना, ठीक है, ये नहीं कि तुम बस मेरा ही सुनते रहो। अब आप दोबारा इसको सॉल्व कर, दोबारा मतलब कि इसको सॉल्व करो दो तीन मिनट, फिर यहाँ पे सॉल्यूशन देखना, ठीक है, पॉज कर लो। तो मैं इसे सॉल्व कर दे रहा हूँ। तो देखो बच्चा ये दिया है लॉग ऑफ साइन ऑफ 90, तो आपको पता है साइन 90 होता है वन, इसको लिख सकते हो लॉग ऑफ वन, ये भी देखो कॉमन लॉग का केस है, ये वैल्यू हो जाएगी जीरो। अब जरा ध्यान दो, अगर लॉग साइन 90 जीरो हो गया है तो ये सबसे मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा सबसे मल्टीप्लाई होके, एकदम सही, क्योंकि लॉग ऑफ साइन 90 है, साइन 91 होता है, तो देखो लॉग वन हो जाएगा जीरो, सबसे मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो, एकदम सही। अब भाई इसको देखो, ये देखो कैसे होगा। अब भाई साहब देखो ये जो आपको रिलेशन दी गई है इसमें आपको x निकालना है, ठीक है भाई। तो देखो ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं कि देखो एक्सपोनेंट से लॉग और लॉग से एक्सपोनेंट। अब देखो एक्सपोनेंट वर्ड सुन के आप बेहोश मत होना, ठीक है। एक्सपोनेंट का मेरा कहने का मतलब क्या है, मेरा एक्सपोनेंट से कहने का मतलब ये है कि देखो पावर वाले फॉर्म में दिया है, ये मेरा एक्सपोनेंट से कहने का मतलब है। अब भाई साहब आपको क्या करना है, जो भी वैल्यू निकालनी है आप ऐसा करो, आप लॉग ले लो बोथ द साइड्स, ठीक है, take log both the sides, एकदम सही, take log both the sides, एकदम सही। अब जैसे लोगे तो देखो ये आ जाएगा लॉग, एकदम सही, बेस टेन है, ए की पावर टू एक्स, ठीक है, इंटू बी की power three x equal to log of C की पावर फाइव, ठीक है सर, ऐसा कुछ होगा। अब देखो भाई कौन सी प्रॉपर्टी यूज होगी, बहुत ध्यान से सुनो, अगर बेहोश हो गए हो, अगर तुम नहीं समझ पाओ ये, ठीक है, तो आप पीछे देख सकते हो, या तो पीडीएफ खोल के आप बैठा करो साथ में, जिससे कि आपको जब मैं कहूँ कि पीछे वाली प्रॉपर्टी देख लो तो वीडियो पूरा पीछे लेके जाने की जरूरत ना हो, आप बस अपने PDF नोट्स खोलो और भाई साहब उसमें देख लो। तो देखो कैसे कर सकते हैं सर, जैसे आप लॉग लोगे तो देखो क्या होगा सर, पहला नंबर इंटू दूसरा नंबर, ये लिखा हुआ है लॉग एन वन एन टू एक प्रकार से लिखा है, हाँ सर। तो देखो what is log N one into N two, ये आ जाएगा लॉग ऑफ एन वन, हाँ, प्लस ये आ जाएगा लॉग ऑफ एन टू, ठीक है सर, ऐसा कुछ आ जाए, एकदम सही। और ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, लॉग ऑफ सी की पावर फाइव। तो आपको पता है देखो सी की पावर है, मतलब ये जो फाइव है ये देखो आगे आके मल्टीप्लाई हो जाएगी। ठीक है सर। अब देखो बच्चा जैसे आप यहाँ पे वैल्यूज पुट करोगे एन वन और एन टू की, ठीक है सर, एन वन एन टू की, तो देखो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लॉग एन वन होगा ए की पावर टू एक्स, ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या होगा सर, यहाँ पे लिख सकते हैं लॉग ऑफ एन टू, मतलब बी की पावर कितना हो जाएगा थ्री एक्स, और ये इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बी लॉग ऑफ सी, एकदम सही। अब देखो भाई क्या होगा, ये जो पावर्स हैं ये आगे मल्टीप्लाई होंगे। अब देखो इनके बारे में कुछ कह नहीं सकता कि इवन है कि ऑड है, तो भाई साहब जब इवन ऑड आप कुछ कह नहीं सकते तो देखो फालतू में दिमाग नहीं लगाना है। ये भैया बाबा का ज्ञान है, बाबा का एक्सपीरियंस है। उस टाइम देखो आपको फालतू ज्ञान नहीं लगाना है कि अरे यार सर ने तो मॉड लगाने को कहा था, हम तो यहाँ एकदम बिल्कुल परेशान हो गए, क्या करें, कुछ भी नहीं दिया है, आप बिल्कुल टेंशन ना लो। टू एक्स को देखो आगे मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे आ जाएगा लॉग ऑफ ए, यहाँ भी परेशान ना हो, थ्री एक्स को देखो आगे मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चा पार्टी, ये आ जाएगा लॉग ऑफ बी, और इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा five times log of C, एकदम सही। अब देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट स्टेप क्या है, हम लोग ऐसा करते हैं कि ये जो x है इसको ले लो कॉमन, तो जैसे x को कॉमन लोगे अंदर बचेगा टू लॉग ए, एकदम सही, प्लस कितना आ जाएगा, प्लस आ जाएगा थ्री लॉग ऑफ बी, और दिस इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव लॉग ऑफ सी, एकदम सही, ये देखो इसके बराबर हो जाएगा। अब देखो भाई साहब हम लोग क्या करेंगे, सिंपल है, इसको इससे यहाँ पे ले जाके डिवाइड कर दो, तो जैसे सॉल्व करोगे तो x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, x इक्वल्स टू हो जाएगा five log c, x equal to हो जाएगा फाइव लॉग ऑफ सी, और ये डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, ये देखो डिवाइडेड बाई हो जाएगा कितना हुआ, कितना हुआ two log a plus three log b, two log a plus three log b, एकदम सही। अब यहाँ पे जरा ध्यान देना, ये आ जाएगा भाई लॉग ऑफ सी की पावर फाइव, एकदम सही, देखो फाइव ऊपर चढ़ जाएगा, ठीक है, जैसे ही उतर सकता है ना वैसे चढ़ भी सकता है। सेम भाई साहब इसको क्या लिख सकते हो, लॉग ऑफ ए का स्क्वायर, एकदम सेम चीज है, या तो इसको नीचे ले जाओ या तो वैसे ले जाओ, और प्लस कितना हो जाएगा, यह आ जाएगा थ्री लॉग ऑफ बी का क्यूब, ठीक है भाई साहब। अब देखो यहाँ पे क्या है, अब देखो बेस तो आपको दिया नहीं, लेकिन आपको पता है जब बेस नहीं दिया होता है लॉग लिखा है तो हम लोग बेस टेन लेंगे, अगर एल एन लिखा होता तो बेस ई लेते हैं। बहुत से लोग कहेंगे अरे लेकिन आपने तो कहा था मैथ्स में तो कम यूज होता है, हाँ बेटा ज्यादा यूज हो रहा है, ये भी बोला था कि भाई अगर कॉमन लॉग यूज हो जाए तो रोने की जरूरत नहीं है। तो इसको सिंप्लीफाई करो, क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा log to the base ten c की पावर फाइव, एकदम सही, डिवाइडेड बाई अब क्या है भैया, ये दोनों नंबर आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो ये आ जाएगा log to the base ten और ये बचेगा ए स्क्वायर इंटू बी का क्यूब। बिल्कुल सही। अब जरा यहाँ पे ध्यान देना, अब जब पता है देखो बेस टेन टेन है तो जब सेम बेस है तो उसको ऐसे लिख सकते हो लॉग सी की पावर फाइव और नीचे हो जाएगा ए स्क्वायर बी क्यूब। मेरी बात समझ गए होगे। तो देखो ये आपको क्लियर है, ये देखो पहली प्रॉपर्टी यूज करी है लॉग, ये कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी है कि लॉग अगर आपको कहीं दिया नेक्स्ट, जैसे ये आंसर है और यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी, मैं भी ऊपर लिख देता हूँ कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी है, using property, okay sir, using property कि कहीं पे दिया है लॉग एन वन, बेस मानो अल्फा, ये दिया है लॉग अल्फा एन टू और ये जो चीज है ये बराबर हो जाती है log of N one, base होता है एन टू, इसके बराबर हो जाता है यूजिंग प्रॉपर्टी। और भाई साहब ये देखो आपको ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है, ये चीज आपको ध्यान रखना है कि यही है आंसर, एकदम सही यही है आंसर। ठीक है बच्चों, तो देखो सिंपल सी चीज है, प्लीज ये तब तक करना जब तक दिल दिमाग में ना बस जाए। ठीक है, तो देखो कितने टाइप के सवाल कराए अब तक मैंने। अगर टाइप्स वाइज अगर मैं कैटेगराइज करूं तो देखो बच्चा पार्टी टाइप वाइज देखो तुम किस टाइप के मैंने सवाल कराए। पहला टाइप बच्चा पार्टी ये था, अगर आपको टाइप वाइज देखना है, ठीक है, टाइप वाइज ये था जिसमें कि पहला क्या हुआ कि देखो सेम सेम की वैल्यू वन हो गई। अगर और आपको टाइप देखना है तो देखो यही टाइप चलता रहा चलता रहा, फिर इसका देखो एक टाइप आया कि log one equal to zero हो रहा था। ठीक है, तो देखो जबरदस्ती मैं टाइप बनवा देता हूँ कि कैसे कैसे टाइप बनते हैं, जिसमें देखो लॉग वन की वैल्यू जीरो हो रही थी। ऐसे ही चलते रहे चलते रहे, फिर देखो लॉग सीधा उल्टा कितना होता है, माइनस वन होता है। तो देखो ये टाइप थ्री टाइप के सवाल थे, जबकि तुम समझ रहे हो कुछ ऐसा टाइप वाइप है नहीं। इसके बाद क्या हो जाएगा भाई, नेक्स्ट चीज देखोगे सीधा उल्टा के बाद तो देखो ये थोड़ा जनरल टाइप आ गया था। तो जनरल टाइप क्या था, टाइप कहाँ तक हम पहुंच गए थे, टाइप थ्री तक पहुंच गए थे। तो ये था भाई साहब टाइप फोर, ये था एक तरह से आपका टाइप नंबर फोर, एकदम सही। अब देखो ऐसे ही चलते रहोगे चलते रहोगे, यहाँ पहुंचोगे, फिर ये सिंपल टाइप फोर ही चल रहा है, सिंप्लीफाई करना है, ठीक है, ये सारी चीजें थी। फिर देखो इसको तुम टाइप फाइव बोल सकते हो जिसमें एक्स की वैल्यू निकाली जाती। तो हमेशा मैंने इसमें क्या बोला आपसे, बोला कि आप बस लॉग ले लो दोनों साइड, और हाँ टू एक्स और थ्री एक्स के बारे में कुछ कमेंट आप कर नहीं सकते। अगर आप कुछ कमेंट नहीं कर सकते तो सिंपल ऐसे ही आप आगे आके मल्टीप्लाई कर दो, जैसे जनरल प्रॉपर्टी आप लोगों ने पहले पढ़ी हुई थी। अब देखो भाई साहब नेक्स्ट आता है जो है टाइप नंबर सिक्स, जिसमें एक दूसरे के टर्म्स में लिखा जाता है। ठीक है, टाइप नंबर सिक्स। चलो बच्चों जल्दी से इसको ट्राई करो, फिर मेरी बारी आएगी, दो मिनट जरूर इसको ट्राई करो। ठीक है, चलो अब देखो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को हम लोग कैसे करते हैं। जैसे आपको दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है बच्चा पार्टी x का वैल्यू, ठीक है सर, और साथ में बच्चा पार्टी ये आपको दिया हुआ है y का वैल्यू, बिल्कुल सही। तो देखो आपको क्या करना है, आपको log थ्री टेन का वैल्यू लिखना है in terms of x and y, x and y के बच्चा देखो टर्म्स में लिखना है। ठीक है, ठीक है सर। तो देखो कैसे करते हैं, हमेशा क्या करो भाई, इसको आप प्राइम फैक्टराइज कर दो। जैसे ये देखो log थ्री टेन दिया है, इसको आप लोग बच्चा पार्टी लिख सकते हो log थ्री और टेन को लिख सकते हो टू इंटू फाइव।
ठीक है। अब अगर बच्चा पार्टी आप देखो प्रॉपर्टी को अगर आप भूल गए हो, अगर आप प्रॉपर्टी को भूल गए हो तो देखो ध्यान रखो कि ये देखो दो जो है लॉग के अंदर नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो जब लॉग के अंदर नंबर मल्टीप्लाई होते हैं तो देखो लॉग में ये सेपरेट होके देखो ऐड हो जाते हैं। ठीक है सर, ये ऐसा कुछ हो जाता है, एकदम सही। अब जरा एक चीज़ देखना बच्चा पार्टी, यहाँ जब आप लाल वाले में ध्यान दोगे तो इसको जरा सिंप्लीफाई करो, तो देखो कैसे आप सिंप्लीफाई इसको करोगे, बहुत ध्यान से देखना। आप इसे लिख सकते हो x equals to log three four, तो देखो फोर क्या होता है, फोर होता है टू का स्क्वायर। ठीक है, अब आप पढ़ चुके हो तो टू देखो आगे आके मल्टीप्लाई होगा, तो जैसे ये आगे आके मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा लॉग थ्री मॉड टू, तो मॉड टू टू के बराबर होता है। तो देखो सर लॉग थ्री टू, आप समझ रहे हो लॉग बेस जो थ्री है नंबर टू है, इसका वैल्यू कितना आ रहा है, देखो एक्स बाई टू आ रहा है। ठीक है सर, अब देख लो ये जो ये जो ब्लैकिश है इसको मैं देखो व्हाइट में सॉल्व करूंगा, ये जो ब्लैकिश वाली चीज़ है, ठीक है भाई। अब इसको जैसे आप सॉल्व करोगे, चलो यहाँ ऐसे ही सॉल्व कर देते हैं। तो देखो भैया क्या चीज़ है कि इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसे y लिख सकते हो, ये हो जाएगा log three upon log five. ठीक है सर, एकदम देखिए सेम चीज़ है, ये आ जाएगा log three upon log five. क्या दिख रहा है ये? हाँ बहुत अच्छे से दिख रहा है। तो देखो भाई इसको जैसे रेसिप्रोकल करोगे तो आपको समझ में आ रहा है, देखो यहाँ पे पूछा है लॉग थ्री फाइव, आपको समझ में आ रहा है लॉग थ्री फाइव, लेकिन वहां पे क्या दिया है लॉग फाइव थ्री, मतलब थ्री फाइव देखो इंटरचेंज हुए पड़े। तो देखो आप क्या करो, यहाँ पे आप रेसिप्रोकल ले लो, तो जैसे आप रेसिप्रोकल लोगे तो देखो भाई वन अपॉन वाई, ये रेसिप्रोकल होके क्या हो जाएगा log five upon log three. तो देखो वही प्रॉपर्टी यूज होगी जो मैंने थोड़ी देर पहले बताई थी, तो इससे देखो लॉग थ्री फाइव, ठीक है, जो प्रॉपर्टी नंबर बच्चा वन है, तो इसको देख के डर मत जाना, प्रॉपर्टी नंबर वन है कि log five upon log three है, तो नीचे वाला बेस बन जाएगा और ऊपर वाला उसका नंबर बन जाएगा। तो मेरे ख्याल से सबको क्लियर होगा। तो देखो जैसे आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो देखो लॉग थ्री टू, तो यहाँ से दिख रहा है लॉग थ्री टू की वैल्यू एक्स बाई टू है, और ये जो लॉग थ्री फाइव है, लॉग थ्री फाइव है, ये वैल्यू कितना है, ये है वन अपॉन वाई, और ये होता है आंसर एकदम सही। I hope भैया बहुत लोग का आंसर मैच कर गया होगा, जितने लोग को मैच कर गया है वो लोग कमेंट कर देना टी सिक्स दिल, मैं समझ जाऊंगा कि टाइप सिक्स आपने खुद से कर लिया था। ठीक है भाई, तो मेरी बातें बहुत ध्यान से सुनो और बहुत ही ध्यान से कंसेप्ट को लगाओ। अब देख लो भाई <laughs> नेक्स्ट चीज़ क्या है, ये वाला जैसे बच्चा पार्टी क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, ये थोड़ा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ये थोड़ा आप देखो बढ़िया लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक है, जैसे जेई एडवांस या मेंस में पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दो, जैसे आप यहाँ पे देखोगे आपको लॉग टू थ्री कितना दिया हुआ है, ये ए दिया हुआ है। हाँ, पॉज करना बच्चा बाटे बिल्कुल भी नहीं भूलना है, हर सवाल पॉज करके पहले खुद से प्रयास करना है, ना आए फिर आपको सोल्यूशन देखना है। तो देखो बच्चा पार्टी आपको ये क्या दिया हुआ है, हमने कहा भैया ये दिया हुआ है लॉग टू थ्री, जिसको आप लिख सकते हो लॉग थ्री upon log of two एकदम सही इक्वल टू ए, ठीक है सर। इससे देखो लॉग थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये आ जाएगा ए लॉग टू। अब देखो बच्चा मैथ्स के जो सवाल होते हैं ना वो करने के देखो बहुत सारे मेथड होते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जैसा मेथड मैं बोलूं वैसे करने का जरूर प्रयास करना है। मैंने आपसे बोला कि इस टाइप के क्वेश्चन जहां पे लिखा हो इन टर्म्स ऑफ, हमेशा भाई प्राइम फैक्टर में तोड़ के करो, हमेशा प्राइम फैक्टर में तोड़ के करो। हाँ उसके बिना भी कर लोगे कोई बात नहीं, लेकिन जो मेथड मैं बताता हूं उससे आंसर जरूर आएगा। मेरी बात समझ रहे हो? खुद से हो गया वेरी गुड, नहीं हुआ मेरे मेथड पे चले जाओ। अब यहाँ पे जरा बच्चा अड्डे ध्यान दो, जिसकी वैल्यू आपको निकालनी है लॉग 63 140, तो देखो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, you can write it as log 63। देखो भाई बेस 10 में तोड़ा है, यही देखो प्रॉपर्टी नंबर बच्चा पार्टी वन है। तुम चाहो किसी भी बेस में तोड़ सकते हो, लेकिन जनरली आप लॉग को बेस 10 में ही तोड़ना, ये मेरी तरफ से आपको एक राय है। तो देख लो भाई अब क्या करोगे, 63 को लिख सकते हो कैसे, प्राइम फैक्टर करो, ये होता है 3 का स्क्वायर इंटू सेवन, एकदम सही बात, डिवाइडेड बाई करोगे तो देखो 140 क्या होगा, मैंने कहा ये होगा लॉग ऑफ कितना हो जाएगा 35 इंटू फोर, ठीक है, 35 इंटू फोर होगा ना, 35 इंटू फोर, हाँ तो देखो 35 इंटू फोर हो जाएगा 2 का square into three into seven, dot से भी मल्टीप्लीकेशन को दिखाते हैं, वही देखिए मैंने यहाँ पे किया है। अब देख लो भाई, अब आपको पता है दो नंबर देखो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, यानी कि ये आ जाएगा लॉग ऑफ थ्री का स्क्वायर और प्लस कितना आ जाएगा बच्चा party log of seven whole divided by, यहाँ पे क्या आएगा पहला दूसरा तीसरा, मतलब सर ये है लॉग ऑफ टू का square plus log of three plus log of seven, एकदम सही सर, ऐसा हो गया, बिल्कुल सही। अब बच्चा पार्टी आप जानते हो कि यहाँ पे देखो प्रॉपर्टी लगेगी तो यही चीज आ जाएगी, देखो टू आगे आएगा तो देखो लॉग मॉड थ्री होगा जो थ्री के बराबर होगा। अब ये सब बच्चा आपको सॉल्व करना सीख लेना है। प्लस कितना आएगा, प्लस आएगा देखो लॉग ऑफ सेवन, डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा two log of two, plus करोगे कितना आ जाएगा लॉग ऑफ थ्री, प्लस करोगे कितना आ जाएगा लॉग ऑफ सेवन। ठीक है बेटा, तो देखो ये आपकी रिक्वायर्ड वैल्यू है, इसको मैं आर मान लेता हूं, ये देखो रिक्वायर्ड वैल्यू है जो आपको निकालनी है। ठीक है सर, अब देखो भाई सबको प्राइम में तोड़ा है, लॉग थ्री है, लॉग टू है, लॉग टू है, लॉग थ्री है, लॉग सेवन है। अब देखो भाई नेक्स्ट चीज इसमें देखो, अगर आप इसे देखोगे तो देखो सेम चीज आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो देखो इससे क्या आ जाएगा, इससे आ जाएगा log of five divided by log of three equal to कितना होगा फाइव। और सॉल्व करो इससे भाई, देखो लॉग ऑफ फाइव कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा देखो b log three. Okay sir, अब जरा बच्चा पार्टी एक चीज बताओ, ऊपर देखो लॉग थ्री की वैल्यू हम लोग कितने निकाले हुए हैं सर, लॉग थ्री निकाले हुए हैं ए लॉग टू, मतलब देखो लॉग थ्री जो ए लॉग टू है इसको भाई हम नीचे पुट कर सकते हैं। तो जैसे पुट करोगे लॉग थ्री कितना है, ये है ए लॉग टू, पुट करो ये आ जाएगा ए लॉग टू। मतलब देखो बच्चा पार्टी इससे ये समझ में आया कि लॉग फाइव की वैल्यू हम लोग a b log two put कर सकते हैं। ठीक है, वहीं पे हम भैया पुट करेंगे।
ओके सर, और बताइए सर, और बताइए सर, और बताइए। अरे यार एक मुझसे गलती हो गई यार, ये देखो फाइव इंटू सेवन है, ये देखो चार्टी this is five into seven, हाँ भाई ये है फाइव इंटू सेवन, ठीक है, ये कितना है, ये भी है फाइव इंटू सेवन। अरे यार गलती हो ही जाती है, रिकॉर्डिंग टफ होती है करना यार, मैंने ज़िंदगी में सिर्फ लाइव क्लासेस ली हैं, ठीक है भाई। हाँ नीचे भी कितना आ जाएगा फाइव। लाइव ऑनलाइन क्लासेस ली हैं मैंने, ऑफलाइन क्लासेस तो बेटा बहुत ली हुई हैं। रिकॉर्डिंग नाइस है, मज़ा आ रहा है करने में रिकॉर्डिंग। क्या मिस्टेक होती है, जितना जीवन में बेइज्जती नहीं हुई उतनी यहाँ पाँच मिनट में हो जाती है, ठीक है। अब देखो भाई कैसे करेंगे, अब देखो भाई ये देखो लॉग फाइव आ गया। अब यहाँ पे ध्यान देना बच्चा पार्टी, जो देखो तीसरी चीज है लॉग सेवन टू, ठीक है, तो देखो इसको आप कैसे लिख सकते हो, ऊपर से ही देखना भाई, ये आ जाएगा log two divided by log of seven equal to कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सी। अब देखो जैसे आप सॉल्व करोगे तो देखो बच्चा पार्टी यहाँ से देखो लॉग ऑफ टू कितना आ जाएगा, लॉग ऑफ टू की वैल्यू आ जाएगी सी लॉग ऑफ सेवन। एकदम सही बात मेरे बच्चे। अब देखो हम लोग क्या कर सकते हैं, अब देखो भाई जितना ग्रीन से मैं लिखूंगा हमारा फाइनल चीज यही है। लॉग टू आया बच्चा पार्टी सी लॉग सेवन, यहां पे आप पुट कर दो सी लॉग सेवन लॉग टू की जगह, तो देखो ये कितना आ जाएगा, ये देखो आपका लॉग फाइव था, ठीक है, जितना आप ग्रीन से लिखूंगा वहीं ध्यान देना, लॉग फाइव जो है ये आ जाएगा ए बी, नीचे से आया C log seven, A B C log seven. Okay sir, ये देखो वैल्यू निकाल ली, बिल्कुल सर। नेक्स्ट चीज क्या आती है, मैंने कहा देखो भाई लॉग टू ये जो है ऊपर भी आप पुट कर सकते हो, इससे देखो लॉग थ्री की वैल्यू कितनी आई, आपने जैसे देखो ये ए को पुट किया, आ, कितना सॉरी लॉग टू को आपने जैसे पुट किया, ए क्या दिया है सी लॉग सेवन ऊपर, तो ये आ गया ए सी लॉग ऑफ सेवन, एकदम सही। अब देख लो भाई आपके पास क्या क्या चीज आ चुकी है, आपके पास ये चीज आ चुकी है कि कहीं पे अगर आप देखोगे लॉग थ्री पुट कर सकते हो ए सी लॉग सेवन, कहीं पे देखोगे लॉग टू इसे पुट कर सकते हो सी लॉग सेवन, कहीं पे देखोगे आप लॉग फाइव उसकी जगह क्या पुट कर सकते हो A B C log seven. I hope बच्चा यहाँ तक सबको क्लियर होगा। तो अब देख लो भाई साहब हम लोग को देखो करना क्या है, ये जो आर था ये सारी वैल्यूज जो है देखो आर में पुट कर देते हैं, जितनी ग्रीन वाली वैल्यूज हैं लॉग थ्री लॉग फाइव और ये जो आपको दिया हुआ है लॉग ऑफ टू, तो बच्चा इसको देखो इसमें हम लोग पुट कर देते हैं। तो देखो जैसे पुट करेंगे देख लो रिक्वायर्ड कितना आएगा, बहुत ध्यान से देखना भाई, रिक्वायर्ड आ जाएगा क्या आएगा रे two log three, two log three. तो देखो भाई लॉग थ्री की क्या वैल्यू निकाली है, लॉग थ्री की हमने वैल्यू निकाली हुई है, ऊपर से देखो A C log seven. Okay sir put कर दो ए सी लॉग ऑफ सेवन, ठीक है सर, प्लस अब यहाँ पे ध्यान देना प्लस जैसे यहाँ पे पहुंचोगे, प्लस दिया है आपको लॉग सेवन, तो लॉग सेवन का लॉग सेवन ही पुट करे रहने दो, ठीक है, ओके सर। डिवाइड कर देते हैं। अब देखो जैसे इसको हम लोग डिवाइड करेंगे, डिवाइड करके क्या दिया टू लॉग टू, तो देखो लॉग टू की क्या वैल्यू निकाली है, सी लॉग सेवन, तो two log C log seven, तो ये आ जाएगा टू लॉग टू था तो ये है C log of seven plus next चीज आती है, नेक्स्ट चीज क्या आती है बच्चा पार्टी, लॉग फाइव, तो देखो लॉग फाइव है A B C log seven, put कर दो भैया, इसी जगह पुट कर दो A B C log seven, एकदम सही। इसका देखो नेक्स्ट चीज आती है A B C log seven, और आखिरी इसमें दिया हुआ है बच्चा पार्टी, देखो ये लॉग सेवन ही दिया हुआ है, तो इसको लॉग सेवन ही पुट करें रहने दो। अब देखना बच्चा पार्टी, इसको अगर आप और ज़्यादा सिंप्लीफाई करोगे, देखो कैसे सिंप्लीफाई करोगे, ये जो लॉग सेवन देखो सब में कॉमन है, तो देखो सब में कट जाएगा। इसका मतलब क्या आंसर क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा two A C plus one divided by two C plus A B C plus one. भाई साहब ये आंसर होगा, ये आंसर होगा। तो देखो बच्चों एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं ये बताना चाहता हूं कि जैसे आपको इसमें ये दिया गया, क्या दिया गया कि ए की वैल्यू ये है, बी की वैल्यू ये है, सी की वैल्यू ये है, तो इसकी value in terms of ABC आपको लिखनी थी। तो देखो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब बच्चा पार्टी ये होता है, ये होता है इसका मतलब कि सिर्फ आंसर एबीसी के टर्म्स में होना चाहिए, फिर कोई लॉग प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये होता है। ये सवाल कभी भी आएगा। अब बच्चे इससे देखो चार ऑप्शन दिए हुए थे, मैंने ऑप्शन क्यों हटा दिया, क्योंकि इससे बच्चों की आदत खराब हो जाती है। दिखने में तो बहुत अच्छा लगता है, ऑप्शन मैच कर रहे हैं, ऑप्शन मैच कर रहे हैं, A for Agra, B for Bombay, C for Calcutta, D for doggy, ऐसा ही भाई फील होता है, ये ध्यान रखो। लेकिन भाई वो आपकी लर्निंग नहीं है, ठीक है। हम यहाँ पे कैलकुलेशन मिस्टेक कर दें उससे इतना फर्क नहीं पड़ता जितना था भाई इस बात से फर्क पड़ता है कि भाई आपको एक आदत डालनी है सब्जेक्टिव सवाल करने की। मैं चाहता हूँ यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दे देता, आपके लिए चीजें आसान हो जाती, पर आप लोग मिल्खा सिंह हो, हमेशा ध्यान रखना, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियां हो, सब भाई मिल्खा सिंह हो, सानिया हो आप लोग, कि आप लोग की ट्रेनिंग बहुत एक्सट्रीम सिचुएशंस में होगी, ठीक है। वैसे इतना कोई टफ सवाल नहीं है कि मैं इतना बोस्ट कर रहा हूँ कि नहीं देखो देखो कितना टफ सवाल दिया, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हाँ बस मैं ये कहना चाहता हूं कि भाई साहब ये सवाल मैंने करा दिया, अब आप तब तक करना जब तक आपके दिल दिमाग में ना बस जाए, तभी आप कहलाओगे ओपी स्टूडेंट, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देख लो ये इसका आंसर आता है two A C plus one upon two C plus A B C plus one. अब देखो भाई यहाँ, अब जैसे कि भाई यहाँ पे देखो लॉग टू ए की वैल्यू एस दी गई है, okay sir, log two A S दिया है, लॉग फोर बी की वैल्यू एस स्क्वायर दी है, एकदम सही sir, log C square eight की वैल्यू देखो ये कुछ दी हुई है, ओके सर, साथ में ABC positive real number दिए हैं, सी की वैल्यू लेकिन वन के बराबर नहीं है, ओके सर। अब देखो इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है सर। अब देखो चलिए इसकी वैल्यू देखो हम लोग कैसे निकालेंगे इसकी वैल्यू। हमेशा भाई जितना सिंपल फॉर्म लिख सकते हो लिखो, इसे लिखो log two A square into B की पावर फाइव डिवाइडेड बाई सी की पावर फोर, एकदम सही। अब देखो इसको सिंप्लीफाई जैसे करोगे ये क्या आ जाएगा, you will get log to the base two.
ऊपर आएगा ए स्क्वायर इंटू बी की power five minus log to the base two. बहुत ध्यान से देखिएगा मेरे बच्चे, देखो इसमें आपको इन टर्म्स ऑफ एस ही निकालना है, मतलब कि फाइनल आंसर में एस ही दिखना चाहिए, बाकी कोई एबीसी फिर नहीं दिखना चाहिए। आ, फाइनल आंसर में सिर्फ एस दिखना चाहिए। और हाँ, कुछ नंबर्स आ सकते हैं like two three four five seven numbers आ सकते हैं, इसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो आप प्लीज इसको पॉज करके इसका आंसर निकालने का प्रयास करें। अगर भाई साहब ये आपसे हो जाए तो आप एक स्टार बना देना या स्टार लिख देना, मैं समझ जाऊंगा आपने ये वाला क्वेश्चन भाई कर लिया है, ठीक है। तो भाई मुझे बहुत अच्छा फील होगा कि आपने ये वाली चीज सीख ली है। अब यहाँ पे जरा ध्यान दे दो, सिंप्लीफाई करोगे ये क्या आएगा सर, ये आएगा लॉग टू। अब पता है ये मल्टीप्लाई में दो नंबर है तो इसको लिख सकते हो ए स्क्वायर प्लस क्या लिख सकते हो log to the base two B की पावर फाइव माइनस इसको क्या लिख सकते हो, इसे लिख सकते हैं सर लॉग टू सी की पावर फोर, ठीक है। अब देख लो बच्चा पार्टी जो जो वैल्यू दी गई है, ठीक है। अब आपको पता है ये जो टू है ना, ये देखो आगे आके मल्टीप्लाई होगा, ठीक है सर। अब देखो जो ये टू जैसे आगे आके मल्टीप्लाई होगा, कृपया करके यहाँ देखें, ठीक है, यहाँ पे मॉड आएगा, लेकिन आपको पता है कि जो यहाँ पे ए बी सी पॉजिटिव है, मतलब मॉड ए ए के बराबर होगा, जो मॉड ऑफ बी है वो बच्चा पार्टी बी के बराबर होगा, और मॉड ऑफ सी जो है बच्चा वो सी के बराबर होगा, ठीक है, मानते हो ना। अब यहाँ पे ध्यान दो, ये जो मॉड ए है इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चा पार्टी, ए ही लिख सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे ध्यान दो, ये जो फाइव है ये आगे मल्टीप्लाई होगा। अब देखो यहाँ पे तो मॉड का कोई चक्कर होगा नहीं सर, यहाँ मॉड का चक्कर क्यों नहीं होगा, इसका रीजन आपको पता ही है, इसमें यहाँ पे मॉड का चक्कर क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये ऑड पावर है। अब यहाँ पे ध्यान देना भाई, अब जरा देखो लॉग टू ए, इसकी वैल्यू देखो, आपको पता है कि लॉग टू ए की वैल्यू कितनी भाई, एस है, ठीक है सर, लॉग टू ए की वैल्यू एस है, यानी ये आ जाएगा टू इंटू एस, बिल्कुल सही। लॉग टू बी निकालना है तो देखो लॉग टू बी कैसे निकालेंगे, यहां जैसे पहुंचोगे ये आ जाएगा लॉग, ध्यान से देखना भाई, इसे लिख सकते हैं टू का स्क्वायर बी इक्वल टू लिख सकते हैं एस का स्क्वायर, मानते हो ना भाई, लॉग टू का स्क्वायर, ये दिख नहीं रहा है यार, इसको कहीं और लिख देते हैं, ठीक है, मुझे एक एक स्टेप एक्सप्लेन करना है, जो बोर होता है होता रहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग फोर होता है भाई टू का स्क्वायर इंटू कितना है भाई, ये है बी, एकदम सही, इक्वल टू एस का स्क्वायर। अब ध्यान देना ये जो टू है बाहर आएगा तो ये हो जाएगा हाफ, ठीक है, तो ये आ जाएगा लॉग टू बी, अब ये ध्यान देना इक्वल टू एस स्क्वायर, और सिंप्लीफाई करो इससे भाई, देखो लॉग टू बी का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू एस स्क्वायर हो जाएगा। अच्छा सर, अब देख लो भाई यहाँ पे देखो लॉग टू बी का ही यूज है, तो आप जानते हो इसको आप पुट कर सकते हो टू एस स्क्वायर, जैसे मल्टीप्लाई करोगे ये आ जाएगा भाई टेन एस स्क्वायर, एकदम सही। ठीक है बच्चा पार्टी, अब क्या करना है भाई, अब आपको लॉग सी स्क्वायर एट की वैल्यू इसके टर्म्स में देखो लिखनी है, ये जो आपको दिया लॉग टू सी की पावर फोर। ठीक है, आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अगर समझ में यहाँ तक आ गया तो कमेंट कर देना ऐसे में ही, मैं समझ जाऊंगा भैया इस वाले क्वेश्चन की बात हो रही है। ऐसे में दो दिल कर देना, ऐसा ना हो कि कोड मैंने कुछ और बीच में बोल दिया हो। अब देखो भाई <laughs> यहाँ जैसे पहुंचोगे लॉग टू सी की पावर फोर, तो देखो भाई कैसे निकालेंगे, लॉग सी स्क्वायर एट है तो ये आ जाएगा लॉग सी स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा एट इक्वल टू कितना हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा two upon S cube plus one, एकदम सही, two upon S cube plus one. Simplify करो। अब देखो भाई क्या चाहिए, इसे लिख सकते हो टू का क्यूब, ठीक है सर, यहाँ पे सी स्क्वायर लिखे रहने दो, क्योंकि देखो जो भी आपको यहाँ पे चाहिए है वहां पे देखो सी की पावर फोर है, तो देखो इसको मैं और सिंप्लीफाई कैसे कर सकता हूँ। मैं देखो भाई इसको और अगर सिंप्लीफाई करना चाहूँ, मैं, मैं ऐसे कर सकता हूँ, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना, मैं इसको लिख सकता हूँ, यहीं पे मैं थोड़ा सा अमेंडमेंट कर देता हूँ, सी स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है भाई। अब देखो ये सी स्क्वायर नंबर का स्क्वायर है, तो ये जो है ना बच्चा पार्टी, ये देखो जो भी चीज़ है, ठीक है, ये देखो जो भी चीज़ है आपको क्लियर होना चाहिए कि सी स्क्वायर देखो आगे आ जाएगा, बिल्कुल सही। जैसे ये देखो सी स्क्वायर आगे आ जाएगा, जैसे ये सी स्क्वायर आगे आ जाएगा तो देखो मॉड लगेगा सी स्क्वायर में, लेकिन आपको पता है कि क्योंकि सी स्क्वायर पॉजिटिव है तो मॉड ऑफ सी स्क्वायर भी सी स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि देखो स्क्वायर है, स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है। अब यहाँ पे भैया ध्यान दे दो, यहाँ पहुंचो, ये कितना आ गया सर, ये आ गया two upon S cube plus one. अब देखो ये जो है ना थ्री, ये जो बच्चा थ्री है, ये देखो भाई आगे आ जाएगा, ये जो थ्री है ये देखो आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा। कैसे होगा भाई, ये थ्री देखो यहाँ मल्टीप्लाई होगा। अब यहाँ पे ध्यान दे दो, log C square into two, तो ये आ जाएगा देखो two upon three S cube plus one. अब भाई साहब देखो ये बात मैंने पहले करी नहीं, वैसे कोई इतनी बड़ी बात नहीं, पर फिर भी मैं कर देता हूँ कि अगर आपको कहीं दिया है लॉग ए बी, तो ये वैल्यू क्या होती है, ये होती है देखो भाई log B upon log of A, एकदम सही। अब इसको नीचे ले जाओ लॉग बी को, तो ये होता है भाई one upon log A upon कितना होता है भाई लॉग ऑफ बी, एकदम सही। ये क्या लिख सकते हो वन अपॉन, समझे ना भाई, इसको नीचे लेके गए लॉग बी को, तो ये आ जाएगा वन अपॉन ये है ए ये है बी, मतलब सर हमने समझ लिया one upon log B A equal to log A B. Sir इसका मतलब क्या है, इसका मतलब भाई ये है, इसका मतलब भाई ये है, रुको, हाँ इसका मतलब ये है कि आपने समझा कि अगर कभी भी दिया हो लॉग ए बी, ये वैल्यू क्या होती है लॉग बी ए के बराबर होती है, ठीक है सर, ये वैल्यू लॉग बी ए के बराबर होता है। देखो इंटरचेंज हो गया, तो ये भी लोग एज अ प्रॉपर्टी याद कर लेते हैं, पूरा प्रूफ देखने की जरूरत नहीं है, एज अ प्रॉपर्टी ध्यान रखो। तो देखो इसी चीज को यहाँ पे अप्लाई करते हैं, तो ये लॉग ए बी, तो देखो इसका मतलब क्या है, लॉग ए बी का मतलब क्या है, ये हो जाएगा वन अपॉन लॉग, अब देखो इंटरचेंज होगा, नीचे होगा टू, यहां होगा सी स्क्वायर, और ये कितना है टू अपॉन थ्री S cube plus one. अब भाई इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, तो देखो इसकी वैल्यू आप देखो कैसे निकालोगे बच्चा पार्टी, इसकी वैल्यू निकालोगे ये आ जाएगा log two c square, reciprocal लिया है समझे ना, तो ये कितना हो जाएगा three into x cube plus one upon कितना हो जाएगा टू। ठीक है सर, यानी इसकी वैल्यू आपने निकाल ली लॉग टू सी स्क्वायर की three s cube plus one by two. अब तो भाई एकदम हलवा सवाल है, हाँ सर एकदम हलवा सवाल है। तो देखो भाई क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस होना चाहिए, ठीक है, तो इसको देखो जैसे सिंप्लीफाई करेगा यहाँ पे हो जाएगा माइनस और यहाँ क्या हो जाएगा भैया टू। अब यहाँ पे देख लो इसकी वैल्यू देखो पीछे से हम लोग पुट कर रहे हैं बच्चा पार्टी, तो यही आ जाएगा minus two times three by two और ये आ जाएगा एस क्यूब प्लस वन। ठीक है सर, अब देखो टू से टू कट जाएगा। I hope भाई सबको ये क्लियर हो गया होगा। इसको जैसे आप और सिंप्लीफाई करोगे, देखो इसका आंसर मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, आंसर क्या लिख दे रहा हूँ सिंपल सा, माइनस करोगे तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एस क्यूब। मैं दिख नहीं रहा हूँ, मतलब लिखता हुआ नहीं दिख रहा हूँ मैं कि क्या लिख रहा हूँ, पर देखो भावनाओं को समझना, plus ten s square plus two s. ठीक है, तो भाई ये देखिए इसका फाइनल आंसर है। I hope सबको ये क्लियर हो गया होगा। क्या क्लियर है बच्चा पार्टी? ठीक है भाई, तो बहुत आसान सा सवाल था, तो इसको कैसे तोड़ना है ये आपको समझना सीखना ही होगा, इसके अलावा कोई आपके पास चारा नहीं है। ठीक है बच्चा पार्टी, तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आप समझ लो। ठीक है सर, और बताइए सर। अब देखो भाई ये लॉगरिथमिक इक्वेशंस भी होती हैं, लॉगरिथमिक इक्वेशन जिसमें आपको x के लिए सॉल्व करना होता है। तो देखो इजी से क्वेश्चंस हैं, एक बार जरा आप इसको खुद से ट्राई करिए, ठीक है, खुद से ट्राई करिए, फिर मेरी बारी आएगी। ठीक है बच्चा पार्टी, मेरी बारी आ गई बच्चा लोग। तो देखो भाई क्या है, अच्छा ये यार गलत दिया हुआ है, इसमें फाइव की पावर लॉग एक्स था असली सवाल में, ठीक है भाई, फाइव की पावर लॉग एक्स, ठीक है। तो देखो भाई साहब इसको हम लोग कैसे करेंगे, इसको लिख सकते हैं भाई फाइव की पावर लॉग एक्स, एकदम सही, माइनस थ्री की power log x divided by क्या थ्री। ठीक है भाई, क्योंकि ये देखो लिखा क्या हुआ, एक चीज जरा मैं क्लियर करता हूं आप लोगों को कि देखो यहाँ पे ब्रैकेट्स नहीं दिए हुए हैं बच्चा पार्टी, ठीक है। अगर यहाँ पे देखो ब्रैकेट्स नहीं दिए हुए हैं तो इसको आप देखो ऐसे लिखोगे फाइव की पावर लॉग एक्स, ठीक है, तो देखो ये लिखा हुआ है माइनस थ्री की पावर लॉग एक्स, पूरे में भाई देखो वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है बच्चा। अब कुछ लोग कंफ्यूज होके एक्स माइनस वन साथ में ले लेते हैं, तो देखो ये डाउट मैं दूर क्लियर, दूर करने आया हूं कि x माइनस वन साथ में नहीं, अगर कभी ऐसा दिया हुआ है log x minus one brackets use नहीं, तो यहाँ पे ये ब्रैकेट रहा होगा, इस चीज को आपको याद रखना है। अब देखो इक्वल टू ये क्या आ जाएगा, इसको लिख दोगे थ्री की पावर लॉग एक्स, एकदम सही, और देखो प्लस में क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा वन, माइनस फाइव की पावर ये हो जाएगा लॉग एक्स, एकदम सही, और माइनस में आ जाएगा वन। I hope अच्छा पार्टी सबको क्लियर होगा। अब जरा यहाँ पे ध्यान देना, क्या सर क्या ध्यान देना है? मैंने कहा देखो भाई ये दिया हुआ है फाइव की पावर लॉग एक्स, बिल्कुल सही, ये है माइनस थ्री की पावर लॉग एक्स, एकदम सही। माइनस वन का मतलब क्या है, नीचे देखो थ्री की पावर वन, जब दो सेम बेस की चीज, जैसे यहाँ पे थ्री है, डिवाइड हुई होंगी तो ये लॉग एक्स माइनस वन आया होगा, और ये इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री की पावर लॉग एक्स, एकदम सही, और इंटू क्या आ जाएगा, थ्री की पावर वन माइनस आ जाएगा फाइव की पावर कितना लॉग एक्स, और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा फाइव। समझ में आ रहा है भैया? देखो सेम बेस की चीजें थ्री थ्री मल्टीप्लाई हुई, इसलिए देखो पावर यहाँ पे ऐड हुई थी, और यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि सेम बेस की चीज फाइव फाइव है, फाइव की पावर वन नीचे है तो लॉग एक्स माइनस वन हुआ होगा। अब देखो भाई सेम प्रजाति के लोगों को साथ लेके आओ, जैसे ये हो गया, ये हो गया। अब इसको जब उधर लेके जाओगे और फाइव वाले को इधर लेके आओगे तो देखो what you will get मेरे क्यूट से बच्चों, आपको मिलेगा फाइव लॉग एक्स, उधर से आया वो वाली चीज, ये वाली चीज इधर आई, तो ये आ जाएगा देखो बच्चा party five log of x divided by five, एकदम सही। ये वाली चीज उधर जाएगी तो ये आ जाएगा थ्री की पावर लॉग एक्स, एकदम सही, और इनटू क्या होगा थ्री, और ये उधर जाएगा तो ये कितना आ जाएगा थ्री की power log x whole divided by three, एकदम सही। अब देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप यही आप, आप देखो समझ रहे होगे, ठीक है। तो ये फाइव की पावर लॉग एक्स देखो इसमें कॉमन लेंगे, इसमें देखो थ्री की पावर लॉग एक्स को कॉमन लेंगे। तो देखो बच्चा पार्टी नेक्स्ट पेज में क्या है, नेक्स्ट पेज में ये है कि जो फाइव की पावर जो लॉग एक्स है, ठीक है ना यार, अंदर बचेगा one plus one by five, हर साल यही बनता है। थ्री की पावर जो लॉग एक्स है हर साल भाई अंदर बचता है three plus one by three. I hope यही बचा हो कॉमन लेने के बाद, यही बचेगा, बिल्कुल सही। अब देख लो भाई जैसे इसको और सिंप्लीफाई करोगे तो देखो इन दोनों को साथ में ले जाओ, थ्री इधर लेके आओगे, देन आपको क्या मिलेगा मेरे क्यूट से बच्चों, फाइव की power log x divided by three की power log x equal to ये आ जाएगा बच्चा पार्टी देखिए टेन बाई थ्री, ठीक है, ये आ जाएगा भाई फाइव बाई सिक्स, ठीक है। और अगर सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ रहा है बच्चा देखो ट्वेंटी फाइव बाई नाइन, मतलब फाइव बाई थ्री का होल स्क्वायर आ रहा है, ठीक है सर। अब यहाँ पे देख लो, देखो पावर सेम है, तो आपको पता है पावर सेम होने का मतलब क्या है, five by three raise power हो जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों लॉग एक्स इक्वल टू आ जाएगा फाइव बाई थ्री का होल स्क्वायर। अब बताओ अगर ये दोनों नंबर्स बच्चा पार्टी सेम है, अगर देखो ये दोनों नंबर्स आपके सेम है, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा भाई कि ये जो लॉग ऑफ एक्स है ये होगा बच्चा पार्टी टू, देखो भाई ये होगा टू, तो देखो इसका बेस दिया हुआ है टेन, दिया नहीं है, नहीं दिया तो हम लोग टेन ही एज्यूम करेंगे। तो सड्डे नाल जैसे लगाएगा तो सड्डे नाल से एन इक्वल्स टू ए की पावर एल मतलब हंड्रेड आ जाएगा। तो देखो भाई यही है आंसर, और आपको ध्यान रखना है यहाँ पे हमने क्या लगाया है, यहाँ पे भाई हमने नाल प्रॉपर्टी लगाई है, एन इक्वल्स टू ए की पावर एल।
ठीक है सर। तो देखो बच्चों, इसके आगे कुछ क्वेश्चन जो रह गए हैं ये आपके होमवर्क हैं, बढ़िया क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो इसका ये आप डीपीपी की तरह ले लो, ये आपके लिए बच्चों एक तरह से डीपीपी की तरह क्वेश्चंस हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई साहब, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसका मतलब मैं समझा देता हूं भाई साहब, ये आपको दिया हुआ है एक्सेथ रूट। तो देखो एक्सेथ रूट का मतलब क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पे अगर रूट टू होता तो रूट टू होता है, ठीक है। ये एक्सेथ रूट दिया है, चलो मैं लिख दे रहा हूँ एक्सेथ रूट। अब इसका मतलब आप खुद समझना, वरना नेक्स्ट टर्न में मैं बताऊंगा, ठीक है। This is xth root. और अगर यहाँ पे ध्यान दोगे बच्चा पार्टी, और ध्यान दोगे, यहाँ पे ध्यान दे दो, ये भी देखो बहुत प्यारा सवाल है। This is also your homework question. अगले टर्न पे ये सारी चीजें हम लोग करेंगे, ठीक है। और ये आपके लिए भाई साहब चैलेंज सवाल है, ठीक है, ये चैलेंज सवाल है। इसको मैं रिप की कैटेगरी में डाल रहा हूं। अगर रिप आपसे हो जाए, इसका आंसर आपको लिखना है रिप दिल करके, तो मैं समझ, तो मैं समझ जाऊंगा आप इसका आंसर दे रहे हो, ठीक है भाई। अगर इसका आंसर देना है तो इसमें होमवर्क में एक दिल कर देना, मैं समझ जाऊंगा इसका आंसर दे रहे हो। इसका आप कर रहे हो तो देखो होमवर्क में भाई साहब तीन दिल दे देना, तो मैं समझ जाऊंगा इसका आंसर कर रहे हो, ठीक है। कुछ नंबरिंग उल्टी सीधी हो गई पर कोई बात नहीं, इसमें देखो ऐसे दिल लगा देना और आंसर लिख देना, तो मैं समझ जाऊंगा कि भाई आप इसका आंसर दे रहे हो। तो I hope भैया लॉग में बहुत सारी चीजें सीखी होंगी। अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट कर देना, मैं पढ़ते टाइम आपका डाउट नेक्स्ट क्लास में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो बच्चों बहुत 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 शुक्रिया, बहुत ही चैन से, बहुत ही पेशेंस के साथ मुझको सुनने के लिए, और उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे से बिल्कुल पढ़ाई कर लेंगे। तो बच्चों जैसे आप बहुत अच्छे से पढ़ लो, बहुत अच्छे से पढ़ लो, बहुत से अच्छे से पढ़ लो, बस यहाँ पे कमेंट कर देना कि सर दिल में बस गया, और बस इतना ही मुझे कहना था। और हाँ, जो प्रीवियस टर्न था उसमें कुछ क्वेश्चन जो होमवर्क मैंने दिए थे उनका डिस्कशन बेटा आपके कल वाले वीडियो में आ जाएगा। कल जो सेट थ्योरी हम लोग स्टार्ट करेंगे, पहले सेट थ्योरी मैं पढ़ाऊंगा और सेट थ्योरी पढ़ाने के बाद आखिरी के कुछ टाइम में मैं वो वाला वीडियो, अ, मतलब वो जो होमवर्क क्वेश्चन है वो हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। और साथ में लॉग वाले क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे। तो मिलते हैं बच्चों कल सेट थ्योरी के साथ, और साथ में और साथ में और साथ में जितने आज तक होमवर्क क्वेश्चन दिए हैं जिनके डिस्कशन नहीं हुआ है वो भी हम लोग करेंगे डिस्कस कल। ओके बच्चों, bye bye, love you all.